आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास 11 इंग्लिश का फिर्स चैप्टर द पोट्रेट ओफ लेडी तो अगर आपको इंग्लिश के अलावा बाकी सब्जेक्स पढ़ने है और साथी के साथ में अगर आपको क्लास 11 इंग्लिश का फुल सिलेबस पढ़ना है चाहे वो सभी के सभी चाप्टर्स हो ग्रामर पोर्शन हो राइटिंग पोर्शन हो या रीडिंग कॉम्प्रेहेंशन हो तो उसके लिए आप सिंप्ली जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को च मत सकते हो ठीक है और स्पेशली अगर बात रही हमारे लिट्रेचर के चाप्टर्स की तो यह मैं आपको गैरेंटी करिऊ कि अगर आपने एक बार मीरी वीडियो से चाप्टर को सुन लिया है तो चाप्टर आपके दिमाग में बस जाएगा और इंग्लिश में तो आपके बस ध्यान से सुन लिजिए एक दो बारी चाप्टर समझ भी आ जाएगा आंसर फॉर्मेशन भी आ जाएगा और आपको बागी चाप्टर पढ़ने है या बागी जो है सब्जेक्स को चेक करना है तो उसलिए जाके चानल को देख लेना नोट्स चाहिए अगर आपको हर इस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर सकते हो मेरे चानल भी चेक कर सकते हो जो नोट्स में आपको बता रही हूं हैंडिटे नोट्स और टाइप नोट्स उसके रिए इंसेग्रम एडी लंक वहां पर 11 इंग्लिश इस्ट्री पॉलिटिकल जोग्रफी फिजिकल एडुकरेश तो भाई ये राइटर वैसे है हमारे खुश्वन सेंग जी आप फिर भी मुझे कॉमें सेक्शन में बता देना मैंने आपको बता दिया है और ये जो उनकी स्टोरी है जो उन्होंने ये लिखी है उसमें इन्होंने हमें बहुत ब्यूटिफुली समझाया है पोच्रेट दिख इसधर वाईटी पता चलेगी कि जैसे जैसे हम चोटे-पारेंके को बहुत ही जादा क्लोस होते हैं हम उनको बहुत सारा टाइम स्पęd करते हैं उनके साथ वो हमारी लिए बहुत कुछ करते हैं ङसे-जैसे हम बड़े होते हैं नमदेख्याग को बड़ें अरुम से पाला उने बढ़े होगे कैसा फेल होता होगा ठीक है तो ऐसी से कुछ चीज भी हमें इसमें शो करी गई है सिंपल और बहुत ही ब्यूटिफुल चाप्टर है यह तो मैं आपको एक बर हिंदी में पोरा चाप्टर समझा देती हूं फिर इसका लाइन मेलान एक्स्लेनेशन क्या होता है खुशवन सिंग जी जो है अपनी ग्रांड मदर के साइठ जीक है इनको ऐसा लगता है कि हम चोटे होते ना थो हमें भी उतकते हैं तो कुश्वन सिंग को भी ऐसी लगता था कि उनकी जो दादी है वो हमेशा से ही बूरी ठीक है और गाव में वह एक साथ रहा करते थे अब गाव में ज़रूरत का ख्याल दादी रखती थी सुबह उठाना रेडी करना स्कूल के लिए लच पैक करना खाना खिलाना और स्कूल जाना स्कूल तक python के भी गाओं में खुश्वन सिंग को और यह कुझालिटी ओर सिंकungen की जो थी थी कई मंधिर के फास में दौलर में ही स्कूल घुश्वन सिंग के तो दादी मौ खुश्वन सिंग मैं सकूल जा आते थे थे धुश्वन इत्ति द्र अपनी पढ़ाई करते थे मंदिर में ही जो प्रीस्ट होते थे पंडित होते पढ़ाते थे और दादीमा अंदर बैठके जो है सब्सक्राइब करते हैं और दादीमा उनने स्कूल नहीं जा पाती तो दीरे दीरे उनके बांड में वह कहते हैं थोड़ी थोड़ी हमारी दूरी बढ़ने लग जाती है मैं कम मिल पाता हूं दादीमा से मेरी अपनी पढ़ाई इतनी है तो ऐसा कुछ होना स्टार्ट हो जाग जाते हैं तो उनका रूम भी अलग हो जाता है और उसके बाद से दादीमा और वह और कम मिलते हैं अब फाइनली क्या होते कुछवन सिंग डिसाइड करते हैं कि वह अब रौट पढ़ने जाएंगे पात साल के लिए जा रहा हूं अब दादीमा और ज्यादा बूड़ी हो इतने बड़े हो चुगे थे तो नहीं डर लगता है कि क्या में वापस जब आऊंगा विदेश अपनी पढ़ाई पूरी करके क्या दादीमा से दुबारा मिल भी पाऊंगा यह नहीं ऐसा नहीं कि मैं वहां और वह चल बसे तो यह कहानी है इस चाप्टर की तो अभी मैं आ आइसा बिल्कुल बूरी सी हैं जैसे सबके दादादी होते नो मेरी भी पूरी और जुर्यों से बहां हुआ है और मुझे इसा लगता है कि वह 20 सालों से मैं अनुने 20 सालों से जानता हूं और तबसे वह ऐसी की ऐसी है और और रिंकल है और उनको खुश्वन सिंह को लोग मैं यकीन ही नहीं होता कि मेरी दादी मां कभी यंग और प्रेटी वी हूंगी लोग कहते हैं उनकी शादी होई थी शादी एच्छ? विवेटीफोल गांग प्रेटी नहीं मुझे तो ऐसी अपने क्यूट सी दादी मां दिखाई देती है जो बुरी है फिर वो अपने grandfather के बारे में बताते है grandfather के बारे में उन्होंने कैसे explain करें हो कहते हैं हमारा जो रूम है ना मतब कि पूरा हमारा घर है वहां पे जो एक mantle piece है mantle piece के ओते exam में आ सकता है जैसे यह fireplace टाइप की जगह होती है ना सजावट करने की उसके उपर उन्होंने जो है mantle piece के उपर एक photograph लगी विया ठीक है फ्रेम डूई भी उसमें उनकी grandfather की फोटो है दादा जी की दादा जी और जी कैसे उनके दादा जी उनके सिख है सदार है तो उनके टरबन पैन रखिया उनकी वाइड बीर्ड है और इवन सब्सक्राफ के अंदर दादा जी वो भी बहुत ज़्यादा बुड़े हैं उन्होंने लूज पें रखें टर्बन है उनकी और उनको देखके वे मुझे ऐसा लगता है कि हाँ यह जवान होंगे नहीं मिरको इनको देखके भी ऐसा ही लगता है कि हाँ इनके लॉट्स ओफ अब दादी मां है कभी-कभी उन्हें बताती है मैं अपच्पन में यसे गेम्स खेला कर दी तीमुझे न stats को यहिसे बुल्स तो यह इसे वह फोड़ हैं इस अपनी एक्विश्पन का फुल-on डस्रेप्टमें कुछते हुए बहुत на के appearance of grandmother बताओ तो वो जैसी अपनी appearance बताते है grandmother की वो मैंने प्रॉपर नोट्स में लिख दिया आप देखो अब वो finally क्या बताते है कि उनकी grandmother old है बहुत ज्यादा short height की है fat है यानि कि काफी गुलूमोली से cute सी है और slightly bent है यानि की वो थोड़ा सा जुक के चलती है ठीक है wrinkled face है उनका बिल्कुल भी और वो कहते है कि 20 साल से वो मिल्कुल सेम लग रहे है जैसे जब वो गाओं में ते शहर में अब युनिवर्स्टी वाली हो चुके है बीस साल हो चुके है ना बीस साल के वो होगे होंगे कहते तब सेले कि अब तक मुझे विगूल सेम लगती है मेरी ग्रांड मुदर वो सीधी नहीं चल पाती है थोड़ा से जुक के चलती है हमीशा वो कहते हैं वो पूरे घर के अंदर घूमती रहती है वाइट कलर के अपने कपडों में आने के वाइट साडही पएं कर रखे और वो हाथ में एक अपनी रोजरी जो माला होतीया चैंट करने के लिए वह पकड़ के पूरे करती रहती थी और हर समय उनकी जो लिप्स थे वो उसमें जो है भगवान का नाम लेती रहती दादी जो है हर समय चांटिंग करती रहती तो इस चीज को आपको ध्यान रखना दादी मा कैसी थी ओल थी शौट थी गोलू-मोलू सी थी ठीक है और उनका रिंकल्ड फेस था साथ के साथ में वह थोड़ा सा जुकर चलती थी एक हाथ उनका कमर पे रहता था और हमीशा एक हाथ में रोजरी रहती थी और पूरे घर के काम वह ऐसे ही घूमते-घूमते करती रहती तो यह हमारी दादी माव का डिस्क्रिप्शन ठीक है तो विद अगे चलते हैं अब हमें ब कंवें रखती थी सुबह सुबह स्कूल जाने के वह उठाती थी यृथ स्कूल जाने के लिए दाधी मा उठाथ मेर को घंग। तो वह क्या करती थी वह हमेशनाब प्रियर बोलती रहती चंतिंग घक रहती थी हरा मुझे ना कभी लर्न करने का मन नहीं करा मैंने कँछ नहीं करे बदादी माहां हमेशा जुह सदाट खुष्वन सिंग भी उसे वह स्कूल के लिए तो इवन वो उनका स्कूल का बैग भी रेडी करती है देखो वो पुराने जमाने की बात है तो तब बच्चे ना स्लेट लेके जाते थे अपने स्कूल तो गयते हैं मीधी स्लेट होती थी उसके उपर प्लास्टर करना होता था चौक से तो वह दादी मा करके रखती थी मेरा इंग पॉ स्कूल में आपको बता दिया कि दादी मा और जो ओधर है दोनों स्कूल भी एक साठ जाया करते थे इक खटे दादी मा उनको छोड़ती थी पिर वह अंदर चैल जाते थी मंदिर में चैल स्कूर्टर भरती थी और सारे बच्चे जित्ते होते थी ना उन्हें पंडजी जो तो इतना जादा उनका करीब थे वो दोनों कि स्कूल भी खट्टे जाया करते थे फिर जब स्कूल की छुटी थी तो एक साथ उनों घर आते थे अब कुश्वन सिंग बताते हैं गाउं में क्या होता था जब हम स्कूल से वापस से खट्टे आ रहे होते थे तो जो विलेज के प्रॉपर यहां पर फल जाते हैं उतना शन से सभी स्क्राइब काश्यार को जाते हैं तो आपके तो यह नो आपनी दादी उनकी जो है उनको वहां बूला ली ते आप वहां थी थोड़ी सी मैंने जिसे आपको बताया था कि उनकी जो दूरी आए थोड़ी बढ़ने लग जाते हैं क्योंकि वह शेयर तो कर रहे थे हैं कि रूम में तो रहते थे बर दादी खुश्वन सिंग को स्कूल पढ़ा यह वह नहीं पढ़ा तो दादी माँ खुश नहीं होती थी और वह इसलिए उपढ़ाया जा रहा है तो उन्हें इंग्लिश एज्जुकेशन पसंद नहीं आती है उच्छोप रहती है फिर एक दिन के ओधर बताते हैं मैंने दादी को बताया कि हमारे स्कूल में उन्होंने मुझसे पूछा अब दादी मास घर पे तो बिल्कुल अकीली रहती थी सिटी वाले तो वहां पर उन्होंने अपने पास्टाइम करने के लिए क्या उनका एक तरीका था और वह एक अनिमल लवर थी तो हमेश्या घर का जो वरांड़ा ओता था सिटी वाले घर का उसमें चिडी आ दी ती स्पेरो तो उसको छोटी छोटी तोड़ तोड़ के उनको खिलाया कर दी दादी मा किसको स्पेरो उसको ठीक है नाव देस और लेस ऑफ इच अदर अब वह एक दूसरे को थोड़ा कम देख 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 यह फाइनली क्या होता है ऑथर आ जाते हैं उनिवर्सिटी के अंदर और उनको कॉमन लिंक और फ्रेंड्शिप भी खतम हो जाते हैं अभी तक क्या था उनका कमरा ठीक है दोनों सेम कमरे में थे बात तो करते होंगे ना इटलीस ठीक है कुछ नहों कुछ तो बाते करते हूंगे वह कहते हैं जब मेरा और उनका रूम दादी को अविसली बुरा लगा होगा बट वो कहते हूं कुछ कहती नहीं है शी एकसेप्टेड उन्होंने इस चीज को भी एकसेप्ट कर लिया फिर में देखता था उनको दादी मा को अपने घर में हमेशा जब मेरा और उनका रूमा लगो गया तो वो चुपचा वरांड उनके में आती थी सबलों 20-30 चड़िया आ जाती थी कोई दादी के सर पर कभी बैठ जाती थी कोई हार पर बैठ जाती थी वो ने ऐसा शू करके भगा देती नहीं ती ऐसे प्यार से भगाया करती थी तो उनका टाइम पास पूरा होता था फिर चड़िया होगे जाथ अब सब्सक्राइब होता है जो मैंने आपको पताया था नरेटर वेंट अब उनिवस्टी तक तो वह पढ़ रहेते कमरा भी अलग हो गया था अब नरेटर डिसाइड करते कि मैं जाओंगा बाहर पढ़ने वह कहते हैं मुझे बहुत ड़ लगा कि अगर मैं बात साल के लिए बा इमोशनल नहीं थी इसने थी वह मुझे बहुत परशान होंके दिखा दी कि अब मैं उन्हें ज़े जा रहा हो नहीं को गयते हैं जाते-जाते वापसी पर रहता हैं और उनके फोरेट पे किस करती है और उस समय भी वो रोजरी जो है साथके साथ प्रेयर करें तो यह जो कान सब्सक्राइब करने जाते हैं यहां तक तो मैंने आपको चैप्टर बताए दिया था और दादी मा अभी भी बिल्कुल सही सलामत होती है और स्टेशन पे फिर सी और को सब्सक्राइब करने जाती है तो देख रही हो आप दादी मा कितना प्यार करती खुश्वन सिंग से और फी उन्हों कुछ नहीं कहा बस एक बार हक करा और फिर वह लोग घर आ गए के घर आके मैंने देखा फिर दादी स्पेरोस के साथ थी उनका रूटीन तो अभी तक वैसी चल रहा था फिर पता नहीं शाम को क्या होता है दादी मा में एक चेंज आ जाता है शाम को दादी मा क्या करती है पूरे महले के आंटियों को एक खटा कर लेती है धरूदर नेवर ह होते हैं वह पूरी कालोनी के अंटियों के साथ मिलके उन्होंने बहुत इंजॉय करा बहुत जादा वह जोर-जोर की गाने का रही और ड्रम बचा रहे थी कहरे हम लोगों को टेंशन हो गई हमने उन्हें का रहे नहीं आप ठक जाओगे ऐसा मत करो बट उन्होंने अधिक नहीं मेरा अब जो है यह लास्ट है और इवन मेरे आखरी दिन में कुछ देर पहले मैंने प्रेयर नहीं करी क्योंकि उन्होंने कल शाम को जो है जो एकिला चोड़ दो वह सिंपली अपने जो रूम था अपना बैट था उस पर लेट जाती है उनके हाथ में अपनी ते के घर जो है जूहरे हो तर दादी मा की टासरे चाहती पर नियुक्त है ज़्स्तों कैश्यां अचे जाता है चौन झांट कंट में एन टैनने दिन में घर होते यहीं सपर खेया और O जाती है तो वह बहुत परशान होती है तो चोटे-चोटे ब्रेट के तुकरे वहां पर रख देती है और जब वापस आज आ जाते हैं दादी महा का अंतिप्षनिसकार करके वह अगले दिन देखते हैं कि केग भी पैरों नहीं खाया था और फिर जो होता है उसको ब्रेट को सब्सक्राइब करें जानवरों को भी इतनी जादा समझ होती है उस दिन स्पेरोज ने भी जो है आपको कि वह भी बहुत दुखी थी कि आदी माँ नहीं रही है उन्होंने नाहीं ब्रेड खाई और जब दादी मां की डेथ हुई थी तो समय वह बहुत चुप रहती है चीची करने है या important question check करने instagram id पर से जाकर सकते हो और एक playlist given है base questions की first pinned comment के आदर जो first comment test वाले video का उसमें देखना इसके question answers given है उन्हें देख लेना सारी questions answers crystal clear हो जाएंगे को पड़ाऊंगी class 11th English का chapter we are not afraid to die if we can all be together तो यह चैप्टर इंटायर इंग्लिश का आपका सबसे इंक्रिस्टिंग चैप्टर है चैप्टर क्या कहो आप सोचो कि एक चोटी सी एडवेंचरिसी शौर्ट स्टोरी मुवी टाइप लगेगी आपको यह ऐसा लगा तैसे कोई आपने सिरीज देख लियो या कोई मुवी इतना अडवेंचर है इतना साथा सस्वेंस है और काफी एक्साइटिंग है होने क्या वाला इस चैप्टर में हमारे जो ऑथर है narrator जो है समझलो आप जो narrate करें इस पूरी स्टोरी को वो अपनी family के साथ उनकी family में कौन कौन है वो एक businessman है 37 years के करीब है उनकी wife उनका नाम है Mary उनके दो बच्चे है एक बेटी है और एक बेटा है चारो जो है कहां जाते हैं समुदरी यात्रा पर जाते है ठीक है उन अपना एक ship खरीते हैं वो समझ लो अमीरी ओंका वी हो तो अपना प्रॉपर शिप बनाते है ठीक है और उस ship को वो जो एना एक journey को जो है उससे जो है start करेंगे और वो जो जर्णी तो वो शिप में ने आले वो कोई ऐसे असान नहीं है इस वेरी डिफिकल्ट वो जर्णी Captain James Cook ने काफी काफी सालों पहले जो है उन्होंने सेम टू सेम जर्णी करी ते ना हूँ इस Captain James को पारके इनकी फोटो देख सकते हो यह Captain James Cook यह बहुत पुराने सी वोएजर है I think so 1700 1770 ऐसे कोई डेट आप यहां देख सकते हो इस समय में इन्होंने बहुत सारी around the world voyages करी थी समुदरी यातरा को voyage बोला जाता है ठीक है तो toughest weather के अंदर यह वाला इन्होंने समुदरी यातरा करी थी अब हमारे जो narrator है वो भी चाहते हैं कि वो जो यह James Cook ने around the world यानि कि पूरी दुनिया का आप समझ लो जो है चक्कर टाइप लगाने का जो उ disaster देखने पड़ेंगे समुदरी तूफान देखना पड़ेगा शिप खराब हो सकता है anything can happen और वो अपनी family के साथ इस समुदरी यातरा पे जाते हैं तो काफी exciting chapter है रास्ते में उन्हें बहुत difficulty आती है कैसे उनकी journey जो है रुपती है यह सब हम जानेंगे इस chapter में तो चलो श हमारे narrator का जहाज है हमारे इस chapter के लिए ठीक है तो July 1976 में narrator जो है 37 years की narrator कौन होते है जो हमें पूरी स्टोरी बता रहे है मुझे कैसे पता चला chapter में लिखा चाप्टर को किस ने chapter में कैसे लिखा गया है narrator ने खुद बताया कि मैं 37 years का था थीक है मैं बिजनस्मेन हूए और मेरी वाइफ उनका नाम है मैरी मेरा बेटा जॉनथन है छे साल का और मेरी बेटी सुजान जिसको प्यार से सू बोलते है वो है साथ साल की हम सबने जो है अपनी जर्नी स्टार्ट करी प्लाइमाउथ इं स्किल्स को टेस्ट करने में आनि कि जहाज उठाया चलो ही यह आराउंद वर्ल्ड घूम कि आते है ऐसा नहीं हो सकता है उन्होंने का सोला सालों तक मैंने और मेरी वाइफ ने शिप चलाया इतने तूफान वहरे लाकों में हमने अपने आपको प्रिपेर करा प्राक्टिस क करा कि फाइनली हम इस वाले बोएज के लिए रेडी हो जाए ठीक है उनकी जो बोट है उसका नाम क्या है वे वॉकर यानि कि जो तूफानों को लेहरों को तोड़ती भी चली जाएगी उन्होंने नाम रखा अपनी बोड का वे बॉकर यह 23 मीटर लॉंग है 30 टन वोडन हाल ब्यूटी यानि कि 30 टन लकडी लगी थी इससे बनने के अंदर और प्रोफेशनली बनाई गई है यह वाली बोड क्या नाम है वे वॉकर और ने बहुत सारा टाइम स्पेंड करा इस वे वॉकर को वो समुदर में अलग-अलग जगाओं पे लेके गाए और वो काफी सारे ब प्लायमाउथ इंग्लेंड उनका प्रॉपर रूप चलेगा अराउंड इवरल्ड उनको जो है पुरा घूम के उन्हें आना है मैप में आप देख सब्सक्राइक किस तरीके के उनकी जर्णी रहेगी यही जर्नी क्या एपनी जर्णी जो है कमप्पलीट करनी थी इतने सारे Oceans को इन्होंने पार करना था तो किरें फर्स्ट लेग ऑफ और प्लांट जर्नी मैं आपको डायरेक्ट NCRT से पढ़ा रही हूं अगर ये वीडियो दिखने के बाद NCRT के एक लाइन भी रीड गर लोगे न तो वो भी ऐसा निलेगा कि मुझे नहीं पता है एक लाइन आपको क्लियर हो जाएगी तो टेंशे लेनी की जुरती है ये चैप्टर बच्चों को दस बार पढ़के भी समझ में नहीं आता है क्योंकि NCRT में काफी डिफिकल्ट लैंगुज लिगी गई है बट अवैसा नहीं होने माला है ठीक है तो अभी आपको समझ में आ जाएगा तो को क कि तरह के रहे हैं जाफ हम से जाएगा वेस्ट कोस अफ्रिका पर पहुचे से केप टोनन तक कभ कहा से कहा तक का था ये वाली जर्णनी वेस्ट को चोल्यहें टो थिक तरह की तरह जरमů मौन था तो हमना टो जो हम दो ट्रेंड साथ में एक हमारे समुदरी में चर्मदब की शिप जीर्नी को कवर करते रहते हैं हमने का इनको अपने साथ देली दें क्योंकि आगे बहुत खत्रा होने वाला था तो उन्होंने दो ट्रेंड ऐसे लोगों को अपने साथ में बुलाया जिन्होंने बहुत खतरनाग खतरनाग वेदर के अंदर शिप चलाए थे उनका नाम था एक अमेरिकन थे जिनका नाम था रारी वीगल और दूसरे एक स्विस थे यानिकी स्विजेलेंड के जिनका नाम था हर्ब सीगल तो दो जन और आगे उनकी हेल्प करने के लिए तो जो सदन इंडियन ओशन है करें बहुत तूफान आते हैं सबसे आप मन समझो की यह कैसा एरिया है जो बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग रहता है तो आप उन्हें इस्ट मोड के अपने शिप को सदन इंडियन ओशन में इंटर करना था यसी तो करेंगे वैसे के टाउन स हमारे साथ में ठीक है और अब उनकी दीरे-दीरे प्रॉब्लम शुरू होने वाली थी ठीक है तो चलो पढ़ते हैं प्रॉब्लम्स बिगें डियूरिंग दो वेज ठीक है तो कहते हैं ऑन दे सेकंड डे आउट ऑफ केप टाउन केप टाउन से निकले वे अभी दूसरा दे ठीक है और विंड तो बहुत ते चली रही थी विंड से जादा मुझे ड़ लग रहा था लहरों की हाइट देखके इतनी तेज लहरी उची-ची उठ रही थी कि ड़ लग रहा था उन्हें देखकर विंड और स्टॉम काफी हफतों तक वह चलते रहे उससे अगले हफते तक याने की बहुत दूर दूर तक जो है आप मुसमझो के हर जगा तूफान था इसे आप इमाजन कर सकते हो समुदरी तूफान है हमारे ऑथर अपने शिप के अंदर है और वह कहते हैं कि तूफान से जादा डर मुझे लग रहा था वेव से जो आने वाली लहरे थी केप टाउन से हम 3500 किलोमीटर भी आगे आ चुके थे ठीक है और वेजर और जादा खराब हो रहा था पट फिर भी हमने उस खराब वेडर में क्रिस्मस को वंडरफुली जो है सेलिब्रेट करा और हम नए साल तक सोच रहे थी कि काश नए साल तक कुछ चेंज आए कुछ इ लिए बतला इतना भयानक तूफान आता है कि अभी आप देखोगे कि कैसे नरेटर जो है वो भी डूब जाते हैं उनके बच्चों को भी बहुत चोट लगती और पूरा जो इनका वेवाकर शिप था वेकुल तूट जाता है तो वैसे मैंने सेस्वेंस आपको पहली बता द UK onकी सी स्टॉंब चल रहे तभीहавा पर दे ने लग आप यहां पर देख सकते हो यहँ ह hatır करते हैं जो यहां पर ऑंट करहा है स्प्चिर्प शेफarah इसको जेप करतें प्र एक शिÓप को इक श्रॉप खे फिक्Myूजाल क्रूप हो दोस्म पिर ग मतस्मं चल रहे थे पर हम्ना काफी कि चल रहे हैे इट कि उनकी जो है स्पीड थी नॉट्स के होते समुधरी मील की हम पर से लेहरे बहुत तीज तो हम ने स्त Master boots को जो है उटीरे हो जाय ठीच है और साथने में इनोंने क्या कारें लाज बconds sahtियrics वे अगर लेहरों में आसे जो पूरा का पूरा वेव कर रह है है तो चीजे ना टूते इधर उ़व बहुते ठीक इतल पूरी तयारी कर लीती हर जगा पे रसिया बांडी एrezी बांडी ती और उन्हें क्या कर रहा थाK उन्हें पर उन्हें पनाला जो शिप wonkte उन्हें दो पीछे उसे चो ऑन्हें स्पारढ लाइव जैकेट उन्होंने प्रिपेर कर लिया था खुद को वस सिनारियों के लिए तो लाइव जैकेट ऑई लगा लिया था सकीन के ऊपर सब चीजों को बांध दिया था सो दाइट जो पानी आया अगर तो कोई चीज के रहे नहीं अगर वो लोग गिरे तो बज्जा उन्होंने जैकेट पहन ली थी देवर रेडी फॉर दर डिजास्टर ठीक है और होता ही भी ऐसे ही कुछ है सी स्टॉम कहते हैं पहला असलब पर पूरन संनाटा सा हो जाता है वि स्टॉम काले बादल थे और एकदम से बहुत जोर की आवाज आती है बहुत तीज आवाज आती है मेरी तरफ में शिप के वील को संभाल रहे थे मुझे लगा कि कोई बादल आ रहा है बट आच्छली में वह बादल नहीं था वह एक वेव थी वह लहर थी वह बहुत उची सीधा आके उनके फीस पे लगती है और बहुत सारा पानी उनके शिप के अंदर आ जाता है तो आप समझो कि सीधी एक ऐसी वेव उठती वी आई और वो उनके जो है आप इमेजन करो हमने काफी सरी ऐसी कोई आपने सीरीज में मूवी में ऐसा सीन देखा हो कि सामने से वेव तौट अरूट वी वेव काफी में में चा शीप से वह बढ़ी जा रही थी वियंकर इंदर को आप इसे हिट् करां और हमारे ओन जो प्र झेल ऊहार रहे थे वह गौई गिर जाते हैं बोना झाला रहे थे मिल उनका शुबी लग जाते वी आपर उनक्न है बहूत जूर कि च सामुदर के अंदर गिर जाते हैं और उस समय पे उंके सर पर भी छोट लग रही तो वह कहते हैं मैं भेहोष होने वाला था उनको ऐसा महसूस हो रहा था और तभी पीस महसूस और तभी उनको दिख भी रहा होता है वह मंढने वाला हूं तो आप सोचो और वील पूरा संभाल रहे थे और पानी से वो भी पानी के अंदर गिर गए वेव से धानी में से बहर आता है मतला वह भी होश में अजाते हैं और वह से जिस से अरी को सीधी हो जाती है तो इतनी तेज वेव हो रही थी इधर से वेवारी है तो मैं शिप का जो डेक था फ्लोर है उसकी तरह में इधर से उधर घूमता रहा और उस समय उनको बहुत सारा चोट लग गई उनकी लेफ्ट रिप बिल्कुल क्राक हो गई यानिकी बूरी पसलिया तूट गई उनकी मां उनके बहुत सारा ब्लेड हो गया और बहुत सारे दातवात भी उनके जो है तूट गए उन्हें बहुत मतलब की सीवेर चोट लग गई थी बट सम्हाँ उन्होंने क्या का इतनी डिफिकल सिच्वेशन में भी की ही वह सीवेरली इंजर वह पकड़ते हैं जाके क्योंकि वी हो तो वह अपनी वाहिश को कहते हैं कि मैं अभी वील को नहीं चोड़ सकता हूं तो व्याहिव आके वील को हैंडल करती है और पानी अंदर आ रहा है शिप के देड़ सिप चलाना उन्होंने वींगे सार प्रैक्टिस करी ती तो वील समःते हैं उनकी वाइफ मेरी और वह पमप लेकर पानी निकाले तो पॉरा कापूरा और जितनी भी वोडन वीम थी पूरा का पूरा उनका एरिया श्यूसिक्लन आप मतुना रहा था शिप के अंदर the whole starboard side bulged inwards starboard मतलब होता है शिप का आगी वाला हिस्सा वो अंदर की तरफ हो चुका था और तूट चुका था और पानी हर जगा से अंदर आ रहा था वो कह रहे हैं मेरे को दिख रहा था हमारे कपडे क्लोट्स क्रॉकरी वगेरा टॉइस वगेरा सब आप ऐसी ही पानी में सब कुछ चीज़े तेह रही थी काफी पानी घुच चुका था उनके शिप के अंदर फिर सड़नली वो देखते हैं अपने बच्चों के रूम में वो जाते हैं सम्हाओ में बच्चों के रूम तक गया और वहां पे जो है वो पूछते बच्चों से हम ठीक है बस सू जो है यानिकि जोनकी बेटी है वो अपने सर पेक बंप दिखाती है उसके सर पे बहुत जोर की लग गई थी और उसका सर इतना जाद आप समझो कि इतना मोटा हो चुका था यहां से इतना फूल चुका था यहां से यह वाला एरिया ब्लाक आई हो चुगी फ शिर?ski वगे का तो कैम हिता है को सब्टी कह था बोर बानी से नहीं टो Pizza नहीं हो जानी आई था तो आप चुट ब्हुत पानी के अंदर दिलror तो अब उनके क्या था कि बहुत सा क्षेप यह तक बहुत ढ़ी करना था जूर्थ आ कमेपानी मत तो वह से नहीं बांदधा तो पूरा का पूरा शिप गाई उनका डूब जाता है कि अधिरे दीरे क्या होता है लैरी और हर्प का जो हैंट पंप था वह जो पाम थे जो भी जिससे वह पानी भार निकाल रहे थे वह फुक जाते हैं इतनी देर से वह चल रहे थे उनके अंदर कुछ डर्ट मिट्टी वगेरा फच चुकी होती है वह विकुल खराब हो जाते हैं और जो हमारे स्पेर हैंट पंस हम लेकर आए थे यह और एक्विपेंट्स जो हम लाइडे दिंजी यानि कि जो वह बोट होती है लाइव वाली क्य सब्सक्राइब करेंट्स भी बिल्कुल भी नहीं थे ठीक है तो वह क्या कहते हैं वह कहते हैं अब हमने जो है सम्हाव हम बहुत परशान हो गई कि क्या करें एक पंप निया कहां से लाए तो कहने मुझे याद आया कि मेरे पास में एक एक एलेक्ट्रिक प्रम्प और चाहिए रात वो कहते हैं कि क्या करें ते मेरी वाई-इफ शेयल समभाषद और मैं मेड़े कॉल्स कर रहा है मेड़े मेड़े पाता है आबको जब बहुत साथारें घटेव से कोई जवाब नहीं मिल रहा था क्योंकि हम रिमोट कॉर्णर ऑफ द वर्ल्ड में थे यहां सिंगनल मिलना ना के बराबर था और वहीं पर उनको क्या पता चलता है जो सू थी सू ने उस समय पर अपने पापा को इतना जादा नहीं दिखाया था कि उसके सर इतनी गहरी चोट लग गई है वह कहारे जब मैंने देखा जाके सू को तो उसका जो चोट थी वह बहुत जाथा सूजन आ गई इतना ज्यादा सूट चुका था उसका सर उसकी ब्लैक आइज ओचुकी और उसके हाथ पर यहां पर बहुत घहरा कट भी लग गया था तो वह बहुत डर जाते है इतनी बेटी को ऐसे देखके तो वह पूस्ती है कि तुमने मुझे तप क्यों नहीं बताए कि तुम ऐसे कट भी लग गया और इतनी जूर की तुमें लगी है तो वह कहते हैं कि नहीं मुझे आपको परशान नहीं करना था उस समय जब आप हम लोगों को बचाने की कोशेश करें तो समझो साथ साल की बच्ची अभी साथ साल के बच्चों को आप इमाजन करो चोटी सी वी चोट लग जाएगी तो वह भागते हैं ममी के पास वाबा के पास यह बच्ची कुछ भी नहीं कहते है क्यूंकि उसे पता था कि उसके फादर ट्राय कर रहे हूंने बचाने क आप यहां तक समझ चुकियों चैप्टर को कि कितनी मुश्किलों में हूँ अभी इस तूफान के अंदर है तो अब आएक इस चैप्टर का सेकेंड हाफ समझ लोगी जैसे ब्रेक होता है मूवी में इंटरवेल होता है यह ब्रेक है चैप्टर का अब आगे पढ़ाती हूं करने का सारा काम इस तरीके से वो लोग मैनेज कर रहे थे सम्हाव 15 घंटे हो चुके थे वेव वोकर को हिट करें वेव को जो वह गया थी ना जैगांटिक वेव 15 घंटे हो चुके थे और उन्हें अब ऐसा लगता है कि अब उनकी बोट इतनी स्ट्रॉंग नहीं रही थी व की कही कही आगे जा की क्या है दो आइलेंड्स थे उनका नाम क्या है आईल आमस्टर्डम ठीकि है फ्रेंच के बेस हैं हो DR को था तो फ यह वहांदорд मिल वह नहीं पर था वदो लिद ख पर चौन से पर और सिब ऑ हो और की देना में ना destructive पहां से तो बहुत पर मुध-धी स पता चल चुकाता है कि एक फ्रेंट साइंटिफिक बेस है आईल एमस्टरडाम वहां पर वह जाएंगे तो उनको जो है काफी मदद मिल जाएगी ठीक है अब एक प्रॉब्लम और थी उनके साथ में कि वह जो वह आई थी उसने उनके इंजन को भी खराब कर जया था उनके अब बस उतना इहीं पानी निकालना था जो तो टूटी तो जगाई थी उनमें से अंदर आ रहा था यानि कि पानी इंदर आ रहा था पहले भरावा पानी बहार निकालना था ठीक है तो कहते है हमने सेल सेट करी बट उस समय पे प्रेशर बहुत हाई तम जाब कि वह जैसे प्रेशर बहुत जादा आ रहा था उनके शिप के ओपर भी और जो उनका हल था पूरा शिप तक ही नग ऐसे तूटा-फूटा था आप यह मान लो बहुत मुश्किल सिचुएशन में थे वो ठीक है अब जो है वो बताते हैं कि आट 4 पीम क्या होता है कि अब फिर भी ठीक है इसा तो नहीं था तूफान आ रहा था चार बजे दुबारा से काले-काले बादल जो है खटे उने शुरू हो जाते हैं हम बहुत ड़ जाते हैं चालिस नॉट्स तक की जो है विंड चलने लगती आने कि बहुत तेज तेज हमाई चलने लगती है और वेदर बहुत खराब ह जाता उस रात को तो लोग डर जाते हैं कि अगर फिर रात को तूफान आ गया तो क्या होगा वह कहते हैं अगले दिन सुभा पांच जन्वरी की सुभा तक डॉन मतलब बिब्कुल सुभा सुभा तक चार-पांच वेजे तक हमारी सिचुएशन बहुत डेस्परेट थी हम बहुत डरे वे थे कि कई एक और तूफान आ जाए तो उस दिन चार जन्वरी की राच से लेके पांच जन्वरी की सुभा सुभा तक वो पूरा बहुत ज्यादा ना परेशान थे वो लोग कि कम बचेंगे भी या नहीं बचेंगे तो वो कहते हैं मैं अपने बच्चों के करने के कोशिश करूंगा तो पते उनका बेटा उन्हें क्या बोलता है उनका बेटा कहता है विए नौट अफ्रेड ऑफ नाइंग इस वी केन अल बी तुगेदर यू मी ममी सू मतलब की वह एक तरीके से उनको मोटिवेट करता है यह उसी की लाइन है वी इस वी आर नॉट प्रेड डाय वाली जब उसके फादर आखते हैं उसको कंसोल करने के लिए तो पहले पूछता है क्या हम मर जाएंगे तो पापा कहते हैं नहीं मैं तुम्हें बचाने की कोशिश करूंगा तो यह कहते हैं कि कोई बात नी मुझे वर्ने से डर नहीं लगता है अगर हमारी प पर रसियां लगाते हैं बड़े-बड़े बैरल्स लगा देते हैं प्लास्टिक के सो दाट वो उसको प्रोटेक्ट कर रहा है जैसे इसे करके उसकी मरम मत करके आते हैं वह सो दाट अगर कोई स्टॉम आए तो वह बच्चा है बच्छे जनवरी को अगले दिन तक वैदर अ आर एंड वस नियर क्योंकि अभी उनके शिप के डूबने का खत्रा बहुत जाता था उन लोगों कुछ समझ नहीं आ रहा था what to do and what not to do ठीक है तो वह बैठे होते हैं और उनको मिलब कि उन्होंने कहीं न कहीं एक्सेप्ट कर लिया था that they were going to die तो it was very painful for them आपके ओके तो 6 जन्वेरी नोरी जो हवा धीरे हो जाती है चलनी तो वह जाते हैं आपने रूम के अंदर जहां पर पूरी क्यालकूलेशन करते हैं और पता लगाते क्या है तो जहां तक उन्हें पता लगता हूँ हूंने पता चलता है कि उनके एक लाग पचास हजार किलोमीटर अरांद र इतना साइलन पूरे में वह अभी समुदर के पता नी कौन से हिस्से में हैं तो बहुत परशान होते हैं बढ़ कहीं ना कहीं उनको उमीद थी कि बस बहुत सकते हैं इतने में क्या मेरी बेटी जो है इसको छोट लगी होथी है दीरे दीरे चलके आती है चोट भी लग गई थी तो फिर से कहते हैं मैं गया अपने चार्ट रूम में मैंने देखा मेरा जो कंपस था वह भी खराब हो चुगा था वह उतना दूसरे कंपस से काम करना पड़ा था जिसकी जो मैंगनेटिक फिल्स की सेटिंग अगेरा इतनी एक्यूरेट नहीं आने वाली थी बट वो जो एसे भी करके वो कहते हैं मेरा में वाला कंपस नहीं था जो दूसरा वाला कंपस था उससे मैंने काम चलाया और मैंने ढूंडा कि भाई फाइनली वो जो आइलेंड है वो कहां पर होगा ठीक है पूरी की पूरी पता लगाते हैं और वह उन्हें उमीद थी कि हाँ पांच विजे तक वह पहुच जाया और आइलेंड नोंके सामने हो वह बहुत थक गया था क्या करें पर परशान था मैं तो मैं चले जाता हूं ने बंकर में आनिकी जून करूं था महां पर वह बंक भी पीछे थी सब लोग आ गए थे उनको उठाने के लिए ठीक है तो वह जो है देखते है कि आता है एकदम से उनका बिट और उन्हें जोर की हख करते हैं और पीछे से सू कहती है कि आप बेस कैप्टन वह कहते हैं आज तो मैंसे मत काओ क्योंकि उनको मनी मन लग रहा था क शायद छे बच चुके और वह जो आइलेंड है वो निकल चुका होगा वो उसको मिस कर चुके होगे और वह फिर से वहां चले जाएंगे जहां पर जादा वाला इलाका है बट ऐसा नहीं होता है उपर वाली जगह जो शिप की होती है वहां जाके देखते हैं उन्हें दिख सबसे सुन्दर आइलेंड लग रहे थे तो वहां पर पहुच जाते हैं चोटा से ही आइलेंड थे वह कहां पर उनका नाम के आइलेंड वह कहरें पीस ऑफ इगनियस वाल कैने क्रॉक था वह और वह कहरें थोटी मोटी वेजिटेशन थी वहां पर फ्रेंड साइंटिफिक हैं फिर फाइनली वह साइलन पर जाते हैं वह जमीन तश करी ना यनिकी जब उन्हों ने वह समुदर से अर्थ पर पहुचई एक तरीके से लैंड पर पहुच तो वह कह रहें कि मेरको इतना सुकून मिला एक दिन पूरा वंश्व की पूरी रात अगले दिन वहां के लोग पर रहते हैं तो फाइनली वह बच जाते हैं उनकी जर्नी ऑस्टेलिया तक तो नहीं पुछ पाते जो है रूख जादे ठीक है वह कहते हैं कि जब मैं वहाब में सही सलामत पहुच गए थे तो मैं सोचता हूं कि यह मैं अकेले नहीं कर सकता था यह सो जितना भी कुछ पॉसिबल हुआ कि मैं अपनी फैमिली को सही सलामत वापस लिया है वह सिर्फ लैरी और हर्प की वज़े से हुआ जिन्होंने स्ट्रेस नहीं हुए जिन्होंने इस उपेड़ी सब्सक्राइब निकालने के अपनी पूरी कोशिश करी मेरी वाइफ जिसने इतनी मतलब कि तूफानी वैदर के अंदर शिप को संभाला वील को संभाला मेरी बेटी जिसने इतनी जोर की चोट लगने के बाद भी मुझे नहीं बताया और मेरा बेटा who was not afraid to die even though वो सिफ 6 साल का है मेरी वज़े से नहीं कि मैंने कमपस पे आईलेंट ढूंड लिया उनकी वज़े से आज हम लोग बच गए हैं और यह चाप्टर आपका complete हो जाता है चीक है 11 इंग्लिश का chapter 3 discovering the saga continues तो यह जो चैप्टर है इसमें हम पढ़ने वाले हैं historical event के बारे में और हम जो ना पतलब कि यह आप्टर ऐसा है कि आप इसमें ना अगर आप इसके वीडियो देखोगे तो यह आपको और अच्छे से समझ में आगा देखो इसमें होने क्या वाला है इसमें ना हम किंग तट के बारे में जानने वाले और जब उनकी ममी का जो सीटी स्कैन हुआ था उसके बारे में और जाब इनकी डेथ हुई थी केंग तट की तो यह बहुत चोटी उम्र के थे लगबग जितना हम लोगों को पता चला है थिंक सो देखी वास 19 इयर्स ओल्ड वो एक बॉइश फेर हुआ थे यानने की टीनेजर में ही यह इतनी बड़ी डाइनस्टी के रूलर बन गए थे कि इजुट में उसको बोला जाता है रूलर को केंग को फेर होओ ठीक है तो यह बहुत छोटे उते ही इनको राजा बन गए थे यह बहुत पावफुल डायनस्टी के राजा थे यह इनकी डेथ होने पे इनकी हो जाती है तो जैसे कि आपको पता है ममीज जो है वह कल्चर हो और किंग तक कॉफिन तक जो है उसको चेक करा गया था तो वह सब आप इस चाप्टर में पढ़ने आले हो अब मैं कौन सी वीडियो को कहती देखो वी तो रसे समझ में आएगा तो यूट्यूब पे एक वीडियो गिवन है उसमें दिखा रखा है कि कैसी तरीके से जब वहां पर इंवेस्टिगेशन हुई थी इतना बड़ा इनकी कॉफन था ममी थी और उस पर असली गोल्ड का वो बना वाता जैसे आप यहां मास्क देख सकते हो एक एक वहां पर पूरे के पूरे जो रूम्स थे जहां पर बरियल करा गया था जितना ट्रेजर रखा गया था सबकी एक छोटी सी शॉट सी वीडियो है सिंसो तीन-चार मिनट की तो आप उसको देखना जो अभी पूरा प्रोसीजर में आपको इस चैप्टर में बताने वाली वह आपको अहां पर लाइफ दिखाई देगा उस वीडियो के अंदर तो उसका लिंग में भी याल प्रोव चैप्टर में हमारा नाम के डिसकवरिंग तो हम किंग तर्ट के बारे में जानेंगी तो किंग तर्ट मैंने आपको बताई दिया टीनेजर थे अपने डेथ के टाइम पे लास्ट एयर मतलब आखरी वारिस थे बहुत पाफुल डाइस्टी के एजिप्ट के जिसने काफी से हुए थे यानि कि जब इनको बिले करा गया था तो बहुत सारा गोल्ड आप सोच भी नहीं सकते कितना गोल्ड इनके साथ रखा गया था क्यूंकि बहुत पाफुल डैनेस्टी के लास्ट टूलर थे और इनका जो एक कौफन था ना वो प्योर गोल्ड का बना हुआ था ती तो किंग टट का टूम डिसकवर करा था काटर ने 1922 में ठीक है और अब जो है फाइनली हम इस चैप्टर में तीन टाइम पढ़ेंगे एक जब उनका डिसकवर हुआ था 1922 में डिसकवर कर लिया गया था और अब 2005 के अंदर हम सिनेरियों पढ़ेंगे जब इसका सिटी स्कै और सिटी स्कैन पता होगा यह ससाब को कि वह मशीन उती हुँ इसके अंदर बोडिको रखा जाता है और इनसान जो थे वह उस पे अंदर जाते और वह पूरा स्कैन हो जाती है तो वह सिटी स्कैन इसलिए करआ जा रहा है किंग टट का क्योंकि अभी तक यह नहीं हमें पता के लिए उनकी ममी को कॉफन से बाहर निकाला जा रहा था सो दार उनका सिटी स्कैन करा जाए तो उसन मौसम बहुत खराब हो गया था इतिनी तेस तेस हवाय चल रही थी वहां एजर्ट में सोचो भई अवहां देजर्ट के अंदर डस्ती स्टॉर्म थे और जब उनको गार लिके जाया जा रहा था उट ऑफ दे सिमेट्री इसको वैली ऑफ किंग्स बोला जा रहा है तो बहुत मौसम खराब था महां पर तो एक तरीके से इसा कहावत भी है कि यह कर सो फेर हुआ क्यूंकि हम उनकी स्लीप से जो है जो ही इस रेस्टिंग हम उनको कर रहे हमें डेड को डिस्टर्ब कर रहे हैं इस नौट गुड तो इससे माना गया कि लोग कह रहे हैं यह सब चीजों पर बाते कर रहे थे वांपर देट क्या थी पांच जन्वरी थी और शाम के छे बच चुके थे जब सीटी स्कैन के लिए उनके ले जाया जारा था ठीक दिवारे ऐसा सिंपल नहीं था है फोटो में देखो चार पाच कमरे थे अलग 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 ताइप के जो है आप समझों की ट्रेजर रखा वाता डेडी डेटूडे आइटम भी रखी थी तो लोग उनको देख रहे थे दिवारों पर पेंटिंग और रखी थी सब विजिट सब्सक्राइब करेंगे उनके ऊपर जो है कोई कर्स होगा यानि कि उनके साथ कुछ गलत होगा ठीक है तो यह बात रही स्थी स्कैन के यहां से इन्हों चैप्टर बिल्कुल एक टर्न ओवर ले लिए और यहां हमें चैप्टर में बताया जाएगा कि किंग टटकी ममी अब इस को डिसकावर करा था तो उन्होंने गलती भी कर दी थी इन्होंने ममी को बहुत जादा नुकसान पहुचा दिया था वह कैसे आभी आपको बदा चलेगा तो यहां पर हमें बता रखा है किंग टटकी ममी बहुत बाट कंडिक्शन में थी बिकॉस ऑफ वोट कार्ट 2020 कार्ट ने 1920 में जब इसे धूना था तो उसे काफी नुकसान पहुचा दिया था और यह लाइन पे जरूर क्वेशन आयागा यह लाइन किस ने गई थी जाही हवास ने जो उस समय पे यानिके 2005 वाले समय पे से क्रेटरी जनरल थे एजिप्ट सुप्रीम कॉंसुल आफ एं कार्ट नुकसान हो गया है क्योंकि कुछ ऐसा करा तो 2022 कि वह लाइन को नुकसान हो गया उससे तो क्या कर था करने अब हम जानते है इनफैक्ट में मिली के वजए थी कार्ट ने ही बहुत सारी के रिए को तुम्स को ढूंडा और पता लगाया कि है कि अधी है तो यह तो यह तो आप देख लेना ठीक है ओके तो आप यहां पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं यह क्या अभी तक तो देखो गाइस हम 2005 में थे जब सीटी स्कैन हो रहा था अब हम यहां आ गए है 1922 में जब कॉर्टर ने नाम क्या होवर्ड कार्टर ने किंग तर्की ममी को डिसकावर क 22 तो यह डेट अनिवेंट याद करना उन्होंने ढूंडी थी 1922 में टोम जो था तो इस लीडिन विद गोल्ड यानिके रिच गोल्ड बहुत गोल्ड था इतना ट्रेजर था वहां कि आप सोच महीं नहीं सकते हो वह रिचिस रॉयल कलेक्शन है जो आज तक मिला है यानिकि हर जगा गोल्डी गोल्ड था पूरी दुनिया में मतब तहलका समझ गया था कि क्या चीज जो है डिसकावर करिया होवर्ड काटर ने ठीक है तो जो है उनको बड़ी करा गया था एवरीडे आइटम्स के साथ में भी क्योंकि एजिप्त के लोग आफ्टर लाइफ में बिली अगर उसकी नीर हो तो और अगर उनके कॉफन की बात करें तो जैसे मैंने आपको क्या वीडियो देख सकते हो तो थी नेस्टेड कॉफन था यानि की उनके कॉफन तीम पार्ट में डिवाइड था ठीक है एक सबसे ओपर था फिर एक लखडी का बनावा इस्सा था ता और तो इस पर भी गोल्ड की परत थी और एक सॉलेड गोल्ड का था फाइनली जिसके अंदर उनके ममी को रखा गया तो इतना हमला की हूज कॉफन था वो तो कंटेंट ऑफ फॉर्स्ट कॉफन में क्या है तो आप देख सकते हैं फोटो के अंदर जो फॉर्स्ट कॉफन था उस श्राउड के उपर और यह इस टाइप के फूल यह शो करते है कि शायद मार्च और एप्रेल में जो है किंग टट का जो है बरियल हुआ होगा क्यूंकि यह उसी समय के फूल थे और रिच्वल रीजिंस जो थे यानिकी जिस तरीके से ममी इफाय करा जाता होगा रेजिंस य चलो आगे पढ़े हैं हम तो केंग ट्की जो ममी जो है जब सामने आती है तो उस पर बहुत सारे ना ओनमेंट होते हैं किंग टटने बहुत महांगे महंगे जूल्री पहनी दी बहुत सारी जो है आप समझो किने लिच लिशे से मो भाता ताज था सरकास अब यह प्योग बन कि अम्मे इसको ऐसे नहीं छोड़ जाएंगे तो चोर आ जाएंगी यहां पर कभी ना कभी हमारे जाते और वो सब इस ट्रेशर को ब्यूटिफुल ट्रेशर को चोरी करके ले जाएंगे तो अब उनको क्या करना था कि किंटट के जितने भी एडॉनमेंट्स है औरनूमेंट् उन सबको बाहर निकालना था ममीं और उस ममी को भी उनको जो है गोल्ट कउफिन से बाहर निकालना था किवह वो ऐटम्स यह करना असान जि तो बहुत सारे लोगों ने उनको कोशिश करी कि ममी को उठाने की कुछ नहीं हो पाया तो फाइनली यह पते है क्या करते हैं का ओटर जी धूप में इजिप्ट की दूप इतने भार तेश टेंपरेचर के अंदर भी किंग टकी ममी को भी भार अग देते हैं तो डैट में वी जो रिच्वल रिजींस है लो पेगहल जाए और ममी भार आ जया नहीं हो पाता उससे लिए नाइं डिगेरी फिरनेंड की दूप के अंदर किंग टकी ममी को रख दिया जाता है बढ़ उससे भी कुछ नहीं होता है और उसका रिजरल्ट क्या था कि भाई उन्होंने फिर उसको कट करना शुरू करा और यह सब क्यों कर रहे थे वह क्या जरूरत थी ममी के उपर को जो है इस तरीके से दूप में रखने की तो जाये वह जो है तो प्रेशियस कॉलर को गले के सोने के बने वह आप देख तो वीडियो के अना सब कुस दिखा रहे हैं उसमें इतने ब्यूटिफुल जो है जोलरी साथ में नेकलिस ब्रेसलेट रिंग एम्यूलेंस सेरिमोनियल एपरेन हो गया सैंडल हो गए और साथी के साथ में फिंगर प में के हेड को भी मॉनव कर और की में नीकाल इन सब और-र्नमेंट को भार निकाला काथ हुआ है एंधेंपी अपर बिलिफ्क प्र नेकरे नसके तो काफी डिफ्ड पर सीज़ेंगे है तो में यह हम educator आग ऑध्icki में बटाया कि कि स्टरीके सेemics 1 ब्त कर कींग दट के ममें के ट्रेशर को निकालने के लिए क्या गया था अब धीरे धीरे क्या हुआ गैस अब जो उर्केलोंजिस्ट होते हैं उनका ध्यान पर जादा नहीं होता ध् कि थाया होगा उस समाने बे 1922 के दोरान ज्यादा ध्यान होता था कि खजाना कितना मिल रहा है क्या मिल रहा है क्या मिल रहा है बट धीरे धीरे ना अर्केलोजिक होने लग गए यह नहीं सोचा जाता था किंग करते क्या थे उनका रूल कैसा था तो क्या होता है कार्टर के ढूंडने के 40 साल वादी यानि कि 1968 में तो हम यहां पर तीन टाइम पीरिट पढ़े एक दोहजार पाच वाला जब सिटी स्कैन हो रहा है एक 1968 वाला जब एक्सरे हुआ था और एक 1922 वाला जब किंग टटकी ममी को डिस्कावर करा गया था तो अब हमें 1968 में बताया चाहिए एक एक स्रें इंगालना चाहिए ठीक है वह एक एनाटमी प्रोफेसर थे उन्होंने किंग टटकी ममी का क्या करा एकसरी करा और जब उन्हें लगा कि जो किंग टटकी ममी है उसकी फ्रंट रिप्स और जो बोन्स है वो नहीं है तो यानि कि यह आया X-ray करने के से लेकर कि इनकी फ्रंट रिपकेज नहीं है इनकी ब्रेस्ट नहीं है तो पता नहीं क्या हुआ होगा इनके साथ में तो बहुत बड़ा क्वेश्चन माग आगया कि केंट की डैथ कैसे हुई थी क्योंकि हमें भी नहीं पता है उन्हीं साल के एक वह काफी यंग थे जब उनक निकले तो चलो भी मैं आपको बता दूंगी सीटी स्कैन के बाद क्या रिजल्ट हमारे पास आते हैं तो आप देख सकते हो इस तरीके से गोल्ड कॉफिंस हुआ करते थे उसमें किंग की ममी को रेस्ट करा किया था अब यहां पर हमें थोड़ा सा किंग के और उनके एंसिस चाड़ डिकेट्स तक जो है किंग तड़ के दादा या पापा भी पूरा पका नहीं पता इन्होंने कुछ स्ट्रेंज करा था इन्होंने क्या करा था यहां पर एजिप्ट के अंदर और इनकी डाइनेस्टी के अंदर ना पूजा होती थी अमून नाम के गॉड़ की थोड़ा हिस्ट बहुत ही स्टॉरिकल टाइम में हम चले गए हैं कि किंग टड़ के ग्रैंडफादर कौन होए अमेनो टॉप 3 अमेनो टॉप 3 के बाद कौन आया अमेनो टॉप 4 इनके समय में इन्होंने क्या करा इन्होंने प्रमोट करी वर्षिप ऑफ एटन नाम की बहग पूझा करने के लिए उनने प्रमोट करा और उन्होंने अपना नाम मैनो टॉप से अखेंटन कर लिया सर्विंट ओफ एटन यानी कि मैं अटेंगा सेवक हो तो हमना भी और यह पूर्ट्रीज शॉप हो जाती है कि जो उनका ओल गोड था उनके ओल्द गर कैनाम अमनों उसे से निकले थे नाम उनके जो है मूर्तियों को तोड़ा गया उनके मंदरी को हटाया गया और यह जो फोर वाले आये थे इन्होंने कर रहा था पूजा के इसकी अखेंटन की अब आते हैं हमारे किंग तट जी थे उन्होंने ऐसा नहीं करा यह काफी डिफरेंट टूलर थे किंग तट ने फिर से जो पुराने वाले गौड अमून गौड उनकी वर्शिप प्रमोट करी इन्होंने कैपिटल भी वापिस कर दी थी और इनका नाम किंग तट अखेंटन भी है तो इन्होंने अपना नाम भी चेंज कर लिया था तट हमून कर लिया था समझ गए तो यह यांग किंग ने जो अपने दादा या पापा ज करा दी थी ठीक है तो यह आप देख सकते हो आफ्टर अखेंटन कौन है एम फोर ठीक है तो अखेंटन की डेट के बाद में जो है एक रूलर और आए थे बीच में बट फाइनली जब किंग तट आते हैं तो उन्होंने जब थ्रोन ली और वह बहुत चोटे थे चोटे बच तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि एक इतने चोटे रूलर ने जो है पुरानी अपने एंसेस्टर जो करते थे वर्षब करते थे जिन गौट की उसको वापसी यह लेकर आए थे तब ही हम कहते हैं कि शायद फादर भी हो सकते हैं मैंट टॉप थ्री किंग तटके या ग्र पहली ममी थी एजिप के अंदर जिसका सीटी स्कैन करा जा रहा था आउट ओफ अल्मूस्ट से भी जादा ममी एक पूरा प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें देखा जा रहा है कि एजिट में अभी भी बहुत सारी ऐसी ममी जिने डिसकावर नहीं करा गया है आज तक भी ठीक सीटी स्कैनर को उन्होंने डोनेट कर रहा था इसका रहे के लिए ठीक है तो वह जाते हैं बहुत सारी फोरेंसिक की टीम अनाटमी की टीम बहुत सारे लोग जाते किंटर की ममी को जो है सीटी स्कैन में स्कैन करने के लिए ठीक है अब उनकी ममी को बॉक्स में से निकाल कर से जो है लेके जाए गया सिटी स्कैनर तक बहुत हाइड़रोलिक लिफ्ट का juay तो सब्सक्ण युग करना हा तो सुधात्ष को सीटी स्कैनर तक लेकि जा tweets अब पतां कUI मिलिएन डॉलर्स का सीटी स्कैनरट है किसे स्कैनिंग करते रहन यानि कि मिद्लियन डॉलर का सिटी स्कानर खराब हो गया और उनको जैसे तैसे करके जो लोकल वाले फैंस थे उनसे अपना काम चलाना पड़ा तो जब लोगों को पता चलने ना गार्च वागे रहा है यानि कि हम उनको इतना परेशान कर रहे हैं तो यह तरीके से कर्स है कि स्कैनर जो है वो खराब हो गये तो फीर फाइनली जो है सिटी स्कन करता कि लिए की से करने के बाहर वापस से किंग जाने का पर सब्सक्राइब को पूरी फोटो बनके आती है और सारे के सारे बॉड़ी पार्ट्स थे उसमें हमारे जैसे उन्होंने निकाला था ना एक अनार्टमी के प्रोफेसर ने कि इंग तट की जो है रिपकेज नहीं तो नहीं ऐसा नहीं था किंग टर्ट की पूरी की पूरी बॉड़ी थी हैंड उनके रिपकेज सकल सबका सेक्शन का प्रॉपर वह एक सीटी स्कैन करके दिखते हैं तो उनकी बॉड़ी बिल्कुल ठीक थी ठीक है कुछ भी पार्ट मिसिंग नहीं था तो वह तो बात गरत हो गई हमें नहीं पता वह देट कैसे हुई तो यहां पर जो है जो है जाही हवास जो अपनी लीडर्शिप में जाही हवास कोने वह एजिप्ट के जनरल सेक्वरेटी ना एंटीक वाली सोसाइटी के तो वह अपनी नजर में सब काम को करवा रहे थी हां पर उनके सामनी सीटी स्कैनर तक ममी गई यह ह हुआ तो जब ममी को वापस रख दिया गया तो वह मुझे बहुत रिलीफ मिली कि यह सब काम अनाम से हो गया क्योंकि वह बहुत डरे वे थी कही कुछ कलत ना हो जाए और वह कहते है मैं फाइनली मुझे दुम्हें सोया भी नहीं था बिलकुल भी यह जानी के आलमोस एक र तो रात हो चुकी थी उसमें पर ओर आपने स्काय में देखिए वह आफ्टर लाइफ के गॉर्ड माने जाते हैं तो एसा लोग कहते हैं कि अब आफ्टर लाइफ के गॉर्ड देखने आए हैं कि वह जो बॉइक है वह वापस ठीक से आ गए हैं तो जब हमारे जो है यह जाही आवाज जी में और जब लोगों ने देखा ना कि वापस से टूम में जो है किंग्टर की ममी चले गई है और आस्मान में डेजर्ट में आप सूचो की काली रात कितनी जादा होती होगी उसमें पूरे तारे चमक रहे थे और और ओरियों जो इंपरेट बताते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं पहला क्या है कि जब सीटी स्कैनर के लिए जाया जाता है बहुत सोरे टूरिस्ट था थे दोजाद पार्च में फिर हम 1922 में बहुच जाते हैं जब कार्टर ने वह अमी को ढूण था और कॉफिन्स को चेक कर दा ठीक है कर दिया था विजब उनका सीटी स्कैन होता है तो पंगी खराब हो जाते हैं याद रखना एंद फाइनली जो है सीटी स्कैन का रिजल्ट क्या थैट उनकी रिपकेजिस हैं जैसा की एक्सरे में खा गया ता वैसा नहीं हुआ तो विद दिस यह चाप्टर आपका लाग्विज में समझा दूँ देखो यह चैप्टर एक डिफिकल्ट के साथ इंट्रेस्टिंग में बहुत है हो तक है इस चैप्टर में हमारे इस चैप्टर के में करेक्टर है उनका नाम है प्रोफेसर गाइटों ने यह एक हिस्टॉरियन है और इनका एक्सिदेंट हो ज ले जाते हैं और जैसे कि यह एक हिस्टॉरियन है तो इनकी जो अलग दुनिया होती है उसकी हिस्ट्री अलग होती है जैसे कि हमारी दुनिया के अंदर जो बैटल ओफ पानीपत है वो माराथास जो है वो हार गए थे इनकी जो दुनिया जिसमें यह मूव करके जाते पैरल तो आज हम देखेंगे कि इनों ने जो है उस पैरलेल वर्ड में क्या-क्या जो है समझा जाना और क्या-क्या वहां पर फील करा ठीक है जैसे जैसे चैप्टर पढ़ते रहोगे पूरा समझ में आ जाएगा तो हमारे को डायरेक्ट बुक में शुरू हो जाता है कि ऑथर जो है मूने में ठीक है बेसिकली हुआ क्या था जिसने इनका एक्सिनेंट हुआ यह जा रहे थे एक पब्लिक फंक्षन में इनको एक लेक्चर देने जाना था और यह इनका 999 लेक्च्छर बास्या नीए दे चुके थे मतलब कि यह वन-धॉजंट होने वाला था जिसको देने के तो उनका थाउसंट लेक्चर देने वो जा रहे थे उन्होंने अपने लेक्चर का टॉपिक रख था बैचल ओफ पानीपत थे तो इनको एक ट्रॉक हिट करता है वो लॉस्कर देटे वह जगे नहीं थे वह जंदा हो गया है और मैं एक नई दुनिया में ठीक है तो फिर अभी हम चलते हों के चलो पैरलेल वर्ड में कि हमारे जो प्रोफेसर गाय चूंडे हैं उनको खोश आदाता है सुबा होस्पिटल में उनको एक्सिडेंट हुआ अगले दिन सुबा उनको सुबाइ करता है तो अपने घर पहुशने की कोशिश करते हैं गलें नहीं होता है तो सोच सहें कि चलो में बम sedi 3 जिए उनको अपका चैप्टर शिरू मुरु जाता है ? क्योंकि वो सुचते मेरा घर पूरे में नहीं है तो चाहर मेरी बेटे का घरते होगा बॉंबे में तो वहां चलता हूं ठीक है तो वेन गाय चोंडे चल रही थी डेकेन क्वीन से बहुत जादा तेश चल रही थी पूने के बाहर को इंडस्ट्रीज वगेरा नहीं थी जो फास्ट था वह लोनावला था वह चालिस मिनट में आ गया था उसके बाद घाट सेक्शन आते आने की बहुत सरी घाट साती है पेड़ पौधे पहाडिय है नई दुनिया में जहां मैं एंटर करा हूं तो मुझे लाइबरेरी ढूंड लेनी चाहिए वहां जाके मैं हिस्ट्री की बुक्स पढ़ूंगा तो मुझे समन में आ जाएगा कि कहां बदलाव आया है ठीक है तो वह सोचते हैं कि पहले बॉंबे जाके अपने बेटे से म इस वाली दुनिया में भी होंगे या नहीं होंगे फिर होंगे तो मैं जाके बात करूंगा ट्रेन रुख जाती है उनकी टनल के पास में और एक चोटी से स्टेशन पे रुखते हैं यह जिसका नाम ता सरहद अब यह जो सरहद नाम का स्टेशन था इस पर यह देखते हैं क क्योंकि बॉंबे जो है ब्रेटेश ट्रेटरी था तो इसलिए बॉंबे में इंटर करते ही जो है पॉमेट लेने थे अब आप इस सब को सच मत समझ ना कि यह सब क्या चलता चाप्टर में यह सब एक जो है आप समझो कि उनके पैरललल वर्ड में उन्हें दिखाई दे रहा सब कुछ अलग होता है तो उसी तरीके से हमारे उथर अलग पैरलल वर्ड में चले गए हैं तो वहां पर उन्हें एक हिस्टोरिकल इवेंट का चेंज दिखाई दे रहा हूं से पूरे हमारे कंट्री जो है अलग है ठीक है तो फिर जो है वो कहते हैं उस समय जब में च्वे पेशावर ठीक है तो फिर वो जो है उन्हें बताते हैं पूछते तुम पेशावर कैसे जाएंगे क्योंकि पेशावर पाकिस्तान में है और इनकेस वर्ड में पार्टिशन भी नहीं हुआ है ठीक है तो वो पूरा रूट बताते हैं खान साहब एक्जाम क्ली इंपॉर्ट पहुच जाओंगा वहां पे और फिर खान साहब अपने बिजनस के बारे में काफी कुछ गंगादरपन गाइटोंडे जो है हमारे प्रोफेसर उनको बताते हैं कहते हैं मिलको ना सुनना बहुत पसंदे ठीक है मुझे जो लोग कहना चाहें सुनना चाहें अपनी कहानी में सुनने में इंट्रोस्टेड रहता हूं तो उन्होंने उनकी कहानी पूरी सुनी और फिर जो है वो जी बी एम आर पे पहुच जाते हैं जैसी जी बी एमर पे पहुचते हैं तो खान साहब बताते हैं कि जी बी आपर है ग्रेट बॉंबे मेट्रो पॉलिच रेलवे ठीक है और वो ये भी बताए है कि देखो वहाँ पे टानी यूनियान जाग पेंटेड है, एच गैरेज़ वहाँ की जो बगगी है, जो क्या कहेंगे वो कारेज ही होती है ते पे पीछे कि उस पे उस पे जो है स्पे जो है यूनियान जाग बने ही नाशनल फ्लाग है बिटिश का, ठ तो वो भी वहां पर उतर जाते कहते है स्टेशन बहुत रिमार्कलेबली नीट इन क्लीम था तो यह चीज दिखाई जा रही है कि जैसे जो स्टेशन है क्योंकि वह ब्रिटिश चैट्रिय तो चमकता वाद बिद्कूल साफ से था स्टेशन है नहीं कोड़ा बड़ा पड़ा ह वहां पर और वो कहते स्टाफ बेसिकली अंगलो इंडियन थे कुछ पार्सी थे वहां पर ब्रिटिश ओफिसर्स वहां पर घूम रहे थे ठीक है वो कहते जैसी मैं स्टेशन पर गया तो वहां पर जो है उन्हें दिख्या दिखती है और एक जो बिल्डिंग थी उसे देख और हमारे व्र्ल की असली हिस्ट्री के मताबिक तो 1857 के बाद जो है िस्ट आंजिया और पर बंद की है तब वहां पर चल रही थी तो बाठ काफी चेंज और देखता है फिर वो देखते अच्छा इसे लिए हां है तो वो हिस्ट्रीश अलग है फिर उने काफी चेंज दिखता है एटमॉस्फेर में क्या दिखता है वो कहते है जैसे मैं हॉन्बाय रोड पर चल रहा था हूं तो वो कहते है बरे अलग अलग दुकाने और ओफिस मेल रही होती है मुझे कोई हैंड लूब्स होती है वो सब नहीं थे बूट की और डिपार्टमेंटल स्टोर थे बूलवर्थ और लिलॉइड बैखले यह सब रिटिश बैंक्स थे वहां पर तिपिकली हाई स्ट्रीट टाउं ता इंग्लेंड का जैसे इंग्लेंड के शहर होते हैं ना इंक्स होते हैं अहां पर अलग अलग सी वो हमारे कहनी करते का हैं तो हमारी ऑ्थर बहार आ जाते हैं वह बिना कुछ कह रह रहा है अपर जोसे अच्छ हैं पहां ढंग दोन बाहन के इनसान ब्रांच हे हैं अन्यव वह जित्कोन क्रता है चिर और बाहरा रही वह वह तो तो फिर हमारी ऑथर बहार आ जाते हैं उन्हें बिना कुछ कहें और वो सोचते अच्छा थीक है मतलब मेरा बीटा इस वाली में एक्जिस्ट ही नहीं करता है और फिर वो कहते हैं मैं इतना जादा ना सोच विचार करने आला इंसानियों कि मेरे कुछ हिंता हूँ कि मेरा तो वो डिसाइड करते एशियाटिक सुसाइटी में जाएंगे लाइबरेडी में जाएंगे वहां पे हिस्ट्री को जानने के लिए वो कहते हैं मुझे लगा यहां पर टाउन हॉल होगा कहीं जगा ओगी जहांसे में लाइब्रेरी की तरफ देख पाऊं तो उनको हां जोगा के टाइम पिरट से हिस्ट्री को फिर उन्होंने समुद्र गुप्ति की हिस्ट्री पड़ी मोहमत गौरी की पड़ी और फूर्थ वॉल्यूम पे आके डेट ऑफ और अग्जिप पड़ी तो वहां तक हिस्ट्री सेम थी वह कहते हैं जैसे ही मैं आया फिफ्ट वॉल बट चांघन के अंदर जो माराथा की लीडर थे उन्हीं है वह शहीद हो गए थे और वहां से जो है फिर जोह फिर वह जो लोग जीद कए तें जो काबुल और जीद और माराथा आर्मी जीट जाती है ठीक है तो यह चीज उनको समझ में आती है बट उस बुक में भी डिटेल इवेंट्स नहीं दे रखे थी कैसे माराथा आर्मी जो है वो जीट जाती है तो इसलिए प्रोफेसर सोचते है कि वह कुछ और भी पढ़ेंगे तो ऑथर जो है रिक उन्होंने कब लिखे ठीक है तो आफ्टर द वार उन्हें जित्ता समन में आता है कि माराथास ने इस्टैब्लिश कर ली ती स्विप्रियोरटी इन द नदर रीजन रीजन ऑलसो विच्ट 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 राज नहीं आ पाया माराथा आर्मी नहीं नदर प्रिया को चैप्चर नहीं कर पाये ठीक है ओके तो उनको यह चीज समझ में आ जाती है कि माराथास का कंट्रोल बहुत जादा जो है माराथास की पावर बढ़ जाती है बहुत जादा हमारी कंट्री के अंदर और जो इस्ट इंडिया कंपनी थी वह सिंपल कंपनी की तरह जाद तर काम कर रही होती है फ्यू इंडियन सिटीज में लाइक बॉंबे क्याकटा मद्रास जैसे की वह यौरप पोचुगीज और फ्रेंच में करी है एक और चीज उनने समझ में रखती है कि मराथा ने मुगल कवर्मेंट को मुगल्स को भी जंदा रखा वा था उनली फ इंडिया कमनी जो भी काम करी थी वह जो है बेसिकली हमारे लोकल सेंटर्स को ग्रो करने के लिए वहां पर चल रही थी तो मतलब की यह था कि इंडिया था ठीक है प्रॉपर इंडिया था मराथास का रूल जो है वो काफी अच्छा रहा और उसकी वज़े से जो है जो पूर कंट्री बन जाता है वेस्ट की तरह मतलब हमारे डिमोक्रेसी आ जाती है पेशाहवाज और माराथा जो है वो भी उनकी जो एंपायर के लूस करते रहते हैं और फिर डेमोक्रेटिक सेटप यानिकी गवर्मेंट हमारे स्टैब्लिश हो जाती है माराथा रूल भी मतलब स्ल तो प्रफेसर को यह वाले इंडिया बहुत अच्छा था रहा था इट वस्टेट फॉन वन ही बिलीवड ही सो जो उन्होंने रियल वर्ल में देगा तो से बहुत लग था इस कंट्री नियू हाव तो स्टैन ओन इस ओन फीट यह कंट्री जान दी ती अपने पेरों पे खड तो बिल्कुल कपशा कर लिया था प्रिटिश को ने बिटिश के पास लीज पे था वह भी से 2000 तक 2001 के बाद वह भी इंडिया को बिप्रिश का वह भी नहीं रहे का चीक है बट जो है हमारे ऑफ्र को अब भी लग रहा था कि उनकी जो information है वह incomplete है क्योंकि वो अभी तक यह न बुक लेते हैं वह भाव साहिब बंची बखार की बुक थी कहते हैं वह कि मैं बखार की बुक्स पर वैसे इतना रिलाय नहीं करता हूं क्योंकि वह एंट्रीन्मेंट के लिए जादा होती थी यह उसमें इस्टॉरिकल इवेंट के साथ कुछ बातें मिक्स भी कर रखी होती थी बट फिर भी मुझे जानना था कि भाई कैसे जो है माराठास जीते थे तो मैंने उनकी बुक जो है वह स्टडी करी उनकी बुक में पता चलता है कि जो विश्वास राओ थे जो माराठा आर्मी के लीड चलती नहीं है उनके पास से निकल के चली जाती है और इससे क्या होता है मैराठा जो है वो जीत जाते हैं यह र geçृती है श्लात सबéoड़िस आप जो अभी हमें लाइबरी बंद करने का टाइम आ गया है तो अर्थर पूस्त कल कब खुले की तो वो कहते एट ओक खुलेगी ठीक है तो अर्थर उनको यह भी बोलते हैं क्या आप यह जो टेबल पे जो बुक्स मैंने रखे हैं यहां कि रहन दे सकते हैं जिससे मैं कला के फिर से पर लू दो बारा डूढने में टाइम लगेगा तो लाइबरी अन के था ठीक है वो भी खुछता कि इतने समय बात को यह पढ़ने के आट लिए वो क्या करते हैं वो बना रहे होते हैं वो यह सब पांच वोल्यूम्स वड़ते हैं तो एक नोट का पीश जो है वो अपनी जेब में रख लेते हैं वो अपनी राइट पॉकिट के अंदर जो भाकर की उसको भी रख लेते हैं गल्ती से मतलब देखो उन्होंने क्या करा है बेसिकल ने लाइबर पर रहे चीप मीट खाया वहां पर डिनर में ठीक है फिर मैंने सोचा में अजाद मेदान की तरफ चला जाता हूं क्योंकि वहां पर बहुत सारा क्राउट था बेसिकली असली दुनिया में भी उन्हें अजाद मेदान में ही भाषण देने के लिए जाना था तो वह पैरललल तो जो स्पीकर था उन्होंने जो मतलब वहां भाषण दे रहा था उसने इनको रोका और कहा कि क्यों तुम इस चेयर के उपर बैठे हो और वह उन पर चलाने लगता है कि चेयर को खाली चलो जो प्रेजिडेंशल चेयर थी प्रेजेंट के लिए उसको खाली करो खाली करो तो और उसे रिप्लाइ करते हैं कि ऐसा तो कोई लेक्चर होई नहीं सकता जहां पर जो है चेयर परसन नहीं हो अब तुम कैसे भाषण जैसे गाइस डिपेट्स होती है या फिर कोई भाषण होता है तो तो जिसको आप जो है रेफर कर रहे हो तो हमारे ऑथर कहते कि ऐसा ह सब्साइब कर और और वह सब्सक्राइब कर फेसर कोई नहीं बैठेगा तो में कैकि है को भाषण हो घ्र है वह कर प्रिकाइब के बहुत ही घ्र कोई अहीं और इस्ट पसंत नहीं आती है जो हमारे पमतलब उसे इस इसका मतलब तो यह हो गया जैसे कि Shakespeare के Hamlet में Prince of Denmark की नहीं है तो अगर आपने Shakespeare के Hamlet नहीं पड़ी है तो चलो जब आप graduation में अगर English करेंगे तो मैं पढ़ा दूंगी आपको तो Shakespeare के Hamlet में Prince of Denmark जो एक बहुत important character है तो उनके मिना तो यह प्ले आगे नहीं बढ़ सकता है तो बैसिकली वह यह कहते हैं कि भाशाण में अगर खाली है मापे जो है नहीं है वह बैठेवे जो परसन है तो वह क्या है कैसा भाशार आप कर रहे हो तो वह अपना आगे बोलना शुरू कर देते हैं तो इतने में उन पर गुस्ता हो जते हैं और उनके उपर कहते हैं कि हम नहीं सुनना तो मैं हम लोग इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करते कि चेयर परसन होना चाहिए नए जूटे पैसर अपनी स्पीच देने लगते हैं और फिर वहां पर एक टाइब की भगदर मच जाती है और एकदम से ऑथर गायब से हो जाते हैं अब जो है एकदम से क्यों होता है जब यह प्रक्रम उठाइब तो शायद ऑच्छिश बेहोश थे ना को में थे बेसिकली तो जब अजार सब्सक्राइब के पास और उनको यह सब बताते हैं प्रोफेसर राजेंदर उन्हें बताएंगे कि क्यों उन्होंने इन सब चीजों को जो है फेस करा क्यों वह एक ऐसे पैरलेल वर्ल्ड में पहुंच गए ठीक है तो वही नरेटेड एवरीथिंग डाठी सो उन्होंने कोमा के समय में पैरलेल वर्ल्ड में देखा वह सब बताते हैं अजादमेदान वाली पूरी के पूरी घटना एवरीधिंग तू राजेंदर जी राजेंदर जी उनकी ये बात सुनकर जो है काफी हरान हो जाते हैं और रेपलाई करते हैं और उनसे की पूछते हैं कि तुम जब तुमारे ट्रक से जब टक्कार हुई थी उससे पहले तुम क्या सोच रहे थे तो हमारे जो ये बताते हैं प्रोफेसर की उस समय वो कैटास् तो आगे इस तैप की कटास्ट्रोफ इवेंट के बारे में ही जब वह जा रहे थे वह राजिंदर जी को यह समझाते है तो राजिंदर जी को हसी आती है कि अच्छा यह तो जो करक के टककर से पहली यह सब बाते सोच रहा था तो उनको यह भी होशी में इस सब दिखाई होगी तो वो कहते है नहीं ऐसा नहीं था देखो मैं अपना जो है ऐसा ने मेरा माइंड मेरे साथ ट्रिक्स कर रहा था बैसिक्ली वो एपनी पॉकिट के नंदर से वो पनोट निकालते है जो आपनीनी येलेफ पोकिट में रखा ता नो उस बुकमिर से भाकर की निकालते और हमारे जो गाइटों दे दिये जो प्रोफेसर है उनको जो है तामाटर माटर फेक के माले लोगों और उने है काग यहां से तो उस बीच वो कॉमा से होश आजाता है उनको और यह जितने भी बाते थी ना देखो अभी तक जो नोने में बताईए जी ती माता एक्सप्रेस स उनको भी बता रही है ठीक है यह जब ओ दिखा भी यह जब दिखाते हैं वह अँको कहते हैं को तो चुमने दिमाग की तो यहां पर हमारे जो को गईंटों आपने दोस्कों जो बोलते कि रूकों में पास पूफ है देखो यह जो पेपर है यह मां से लीकर रहा है हूँ वह थे हो जाते हैं एक प्रेपर फटावा ही पीस ॅँसकी लिए हो एक लिए बपार की में लड़ाई में पाज़ пошती है और rival world की बक सी कि मफनार च।शी है सेवी लेया हूं उसको पढ़ हो तो फार आपर पढ़ते है राज इंदर जी फटावा पेज वह पैनल वर्ड से लाए थे उसको भी और जो भाकर के असली किताब है हमारी दुनिया की उसको जो फटावा पेज उस पर लिखा वाता है कि जो विश्वास रहो जी उन्हें बुलेट नहीं लगती है तो वह शहीद नहीं होते है और जो आर्मी उसको कॉन्फिदेंस और जादा बढ़ जाता है जो भाकर के असली बुकती है हमारी एलवल के उसमें रिखा वाता कि विश्वास रहो जी तो शहीद हो जाते है उसके साथ में उनके अंकल थे भावसाइब वह भी कहीं पर गुम हो जाते हैं वह पूरे के जाते हैं और मराथा हार जाते है ठीक है किरैं वह से हमें उनकी जो दूसरी वाली बुक थी उसमें लिखा था कि उनको बुलयस नहीं लगती है ऑन मराथा आपी जीएज औब साएन अब यहां पर रहसाइब और बहुत कंफ्यू जाते हैं कि यह सब कैसे हुआ और हमारे गायट उंडे जी आंसर मांगते कि ऐसा कैसे हुआ, मैं कैसे पैरलल वर्ड में पहुच गया तो आप राजे इंदर जी कहते हैं कि दो चीजे हैं जिसकी वज़े से आप पैरललल वर्ड में पहुचे हो दो साइंटिफिक एक्स्वेनेशन है मेरे पास एक है Catastrophe Theories के लिए और दूसरा है Lack of Determinism in Quantum Theory अब Catastrophe Theory के होते है, Catastrophe Theory सिंपल ये है कि एक Small Change भी अगर एक Circumstance में हुआ है यानि कि एक Particular Situation है उसमें अगर एक छोटा सा भी Change हो गया है तो उसका एक बहुत बड़ा Effect आएगा जैसे कि महाराथा वाले आर्मी में लड़ाई में दिखाया कि जब विश्वास राओ जी जो है उन्हें गोली नहीं लगी तो बैटल ओफ पानीपद वो ही लोग जीत गए महाराथा जीत गए क्योंकि उनकी आर्मी का मुराइल डाउन नहीं हुआ ठीक है तो वही चीज वो उ दूसरी चीज वो आप यह बताता है कि कैसे तुम जो है उस पालल वर्ल में पहुचे होगे तो वह से बताते हैं लाक ओफ डिटर्मिनिजम इन क्वांटम थियोरी के मुताबिक आप लोगों को जिन बचे का फिजिक्स है शायद आपने इसके बार में पढ़ भी रखो मैं यह बताते हैं कि जिस तरीके से जो एक स्टेट में मूफ करते हैं तो हमें नहीं पता जो यह एक स्टेट से दूसरी स्टेट में मूफ करेंगे ठीक है यहां पर आप यह जो एक डाग्राम है तो हमें नहीं पता कि यह जो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में कब शिफ्ट कर करते रहते हैं गہ कि इस तरीके से आप मान लो यह अलग अलग व URLs हैं और हम कैसे एक वल्ड से दूसरे में shift करसकते हां हम कर भी सकते तो हमारी अपनी reality की हां हम दुनिया में रह रह रहे हैं बट कर थि हम कहीं ला कहीं कि से में मैं आपको बहुत simpl March करके बता रही हूं हम लोग दोसे वर्ड में जो है जा सकते यह उव्ताते कि आप लोग जैसे हैरे एक स्टेइट से स्टे अइसेमें मोव करें इस्ट्री बार्ल वॐ और आप इसी वाले topic के बारे में सोच रहे थे, catastrophic theory सोच रहे थे, battle of पानीपत के लिए, आप वही चीज सोच रहे थे, जब आपके टक्कर हुई, तो ये चीज एक ट्रिगर करी, और आप उस वर्ल्ड के अंदर पहुच रहे तो बताते हैं कि इस तरीके से तुम parallel world में पहुच तो वह फिरोने explain करते हैं, एक concept से वह कहते हैं कि जैसे कि जब हम किसी को गोली मारते हैं, जब बंदूग चलती है तो वह trigger दबाये जाता है, और कही ना कहीं पता होता है कि वह जाके शूट करेगी, तो एक trigger के जरूरत होती है, वैसे ही वह कहते हैं कि शायद जिस सम्में प होता है, तो इंडिया की हिस्ट्री की होती है, तो तक्कर के समय पे तुम इस पारे में सोच रहे थे, और जैसी तुम्हारी तक्कर हुई, तो तुम्हारे जो brain की neurons है, उन्होंने as a trigger काम कर और तुम parallel world में पहुच गए, तो गाय टोंडे जी कहते हैं, मैं यही सोच रहा था इन फैक्ट मैजान में जब अपना 1000 लेक्चर देने के लिए जा रहा था, तो मेरा तो टॉपिक ही होने वाला था, कि अगर बैटल ऑफ पानीपर्ट अलग तरीके से होती है, यानि कि बैटल ऑफ पानीपर्ट में माराथास जीत गए होते हैं, तो क्या हमारी हिस्ट्री रह नतकि लिए समय पही है, टो मैं लिख साहथे हूं वह मैं आप गरती है, यह जा एक समय पर धिकानत सब्राइश से लिखाए, प्रजब होगा है, अगर 10,000 में अब सांधी कर सकते हैं, लिखुप अगर पहारान देलों को तोछे प्रजब देंक हो BradOM Edam, और जहाएं और पैर अपने उस वाले वर्ल्ड के अंदर ठीक है तो जो है विद्धिस ये वाला आपका जो है पुरा चाप्टर कम्प्रीट आपका ये चाप्टर फूल कम्प्रीट हो गया है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कोई क्वेरी से तो आप भी पूछ सकते हो जो लाक ऑफ डिटर्मिनिजम जाली जो थियोरी है इसके बारे में मैंने आपको डिटेल में नहीं बताया है मैंने आपको जिता आपको चाप्टर समझने के लिए जरूरी था कि वह कैसे ज कोई भी क्वेशन आप एक साम में अंसर कर पाओगे उसका वीडियो लिंक डिस्कुप्शन वोक्स में गिवन है फर्स्ट कमेंट में भी गिवन है वहां से जाकिए कि वह क्वेशन जरूरी प्रिपैर कर लिए यह चाप्टर हो जाएगा आपका बिलकूल अच्छे से तैया पढ़ेंगे क्लास 11 इंग्लिश के चैप्टर सिल्क रोड गाइस यह चैप्टर ना बहुत ज्यादा डिफिकल्ड लगता है इंसी आटी से रीड करने में और जो है लैंग्विज काफी डिफिकल्ड यूज कही गए है I understand बट गाइस यह जो चैप्टर है एक्जाम मोंट अ सिल्क रोड होने के वाला इस चैप्टर में देखो चैप्टर के और निक मिधिल्टन थी यह जोग्राफिस्ट भी है तो यह जा रहे हैं तो पूरा का पूरा जो रास्ता है रास्ते में जाते हुए जितना इनका सफर रहा वह सफर इन्होंने हमें इस वाले पूरे पूरा में जैसे दिखाइए देते हैं सिनारियो तो इन्होंगे लिखा असमान में कैसा मौसम है कौन से वाले काफे में रुक आब नोगल्स खाई कौन से वाले जो है पहार के उन्हें सबसेजादा जो है गाड़ी में उनको दिक्कत आई थी ठीक है वह उनको फील ओर था जार रहा था जैसे जैसे वह हाइट पर जा रहे थे तो इस एवरी माइन्यूट डीटेल्स उन्हें लिखके हमें बताई है तो जब आप चैप्टर पढ़ोगे तो बहुत इंट्रिस्टिंग थे तो चलो आज इस चैप्टर को अच्छे से कम्प्लीट कर लेते हैं अगर आप जी एकनॉमिक्स एंफिजिकल एजुकेशन भी मैं अपने चैनल पर पढ़ाती हूं तो आप जाके पढ़ सकते हो और हम अभी देखते हैं अपने चैप्टर को डिटेल में चाप्टर का नाम सिल्क रोट क्यों रखा गया पहली यह समझ लेते हैं सिल्क रोट एक रूट है सब्सक्राइब गया है तो इसे रास्ते से निकल के जाएंगे तो इस लिए नाम रख दिया है सिल्क रोट ठीक है और कोई सिग्निफिकेंस है अब भी नहीं है इसे पढ़ने आले हम यह मांट के टरफ जो कोरा होने वाला है उसके बार में पढ़ने आले हैं तो मौसम कह जैसे मैं अपनी जर्णी स्टार्ट करता हूँ मेरी जर्णी स्टार्ट होते ही हाफ मून था स्काई में ठीक है मतलब कि अधा चांद था बहुत ही सुहामना मौसम था वो खेरे थे ऐसा लग रहा था कि जैसे आसमान के अंदर एक पिंक शेड है रोस टिंटेट शेड है पिंक सबस्क्राइब सबस्क्राइब मैं एक बार आपको यह मैप टाइप दिखा देती हूँ कि कैसे जो है यहां पर देख सकते हो इनमें से काफी सारे प्लेसेस पे हमारे जो ओधर है वो जाएंगे जैसे आप यहां देख सकते हो यह लहासा और फिर यहां आप देखो होर होर जो जगह पर हमारे होर एक टाउन व महां पर यहां पर हमारे और रुकेंगे तो यह पूरा का पूरा रास्ता है यहां पर में वहां से करना बचसरा आट जाएंगे तो यह पूरा आप देख सकते हो बहन सारे रास्ते हैं कि हमाडरी निइसका निए प्रराउन huh वो उनको gift में देती है एक sheepskin का coat ठीक है जैसी वो जारी होते तो वो अपने जो है टेंट में जाती हो टेंट से gift उनके लेकर आती है इन फैक्क जो है हमारे author बताते है कि मेरा दोस्त एक डैनियल है वो भे मेरे साथ चा रहा है अभी मेरे अब जल्दी से आती है और हमारे author को gift करती है एक फैरवल गिफ्ट की तरह अब आप समझों की बदो जाते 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 है और साथ में कुछ खाने के लिए देते हैं कभी कुछ स्वीट्स होगे टॉफी फ्रूट्स होगे रास्ते में जो हम खा पाए इस तरीके से तो वैसे ही हमारे जो उनको गिफ्ट करती है लामो क्या एक शीप स्किन का कोट क्योंकि वह कहते हैं कि आप जारा बहुत चारा बहुत चारा बहुत जारा ठंड होगी तो यह आपको लग रहे हो अब ड्रॉगबा मतलब क्यों होते हैं ड्रॉगबा एक टिबेटियन नॉमाडिक पीपल को कहते हैं जो तिबबत के नोबैट्स होते हैं उनको ड्रॉगबा बुला चाता है और वह स्टार्ट करते हैं अपनी जर्णी चिक है तो आप गाड़ी में कौन-कौन हो जाएगा वहां उनकी तरफ चलते हैं और उस शॉटकर्ट वो उनको काम दबाएगा जो है न वहां पर शॉटकर्ट पर बहुत उचे-उचे पहाड़ है तो हमारे ऑथर को सेटन बताता है कि पाहड़ों पर बरफ नहीं होगी तो हमें बहुत जादा असानी रहेगी वरना ह जैसी वह राभू से बहां निकलते तो प्लेन इलाका आ जाता है बिल्कुल प्लें ऐसा ही होता है जब आप लोग घूमने जाते हो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पहाड आएंगे अगर आप पहाड़ी लागे में जाता है शेर आते कभी गाव आता है सम्थिंग लाइक तो ऑथर जब प्लेन इलाके में आते तो वहां देखते हैं घास होगी वी थी और वहां पर घास चर रहे थी ठीक है फिर दीरे से उनको सामने दिखाई देता है जुंड जंगली गधों का और जैसे वह जुंड के करीब जाते है तो दस्ट का धुए का बहुत सारे दस्ट जो होती है सेटन कहता है यह तो बहुत दूर से चल के आ रहे है न यह जो जंगली गधे हैं इनकी वज़े से यह बन गया है तो हमारे ओथर देखते जब वो जुए को क्रॉस करते हैं कि जंगली गधे महां पर खेल कूट कर रहे थे इस वाज़े से इतनी जादा मिटी उड़ाई थी पूरे इलाके मेंस जो है डरची दॉर्य राकिति बहुत जबास पूरे इलाके में में फ्यड ama cha a लिए यह वह से ही और पिई आघे बढ़ते हैं प्लेंस से फिर से फिर से शुडू हो जाती और वहां पे रॉक्स होते हैं और वहां सरी वाइल लाइफ यानिकी बहुत चारा पेड़ पौदे भी बहुत सारे यंगी महां पे और काफी अलग अलग टाइप के जानवर भी होंगे फिर हमारे उसको कौन दिखता है हमारे उसको दिखते हैं ड्रॉग बास और उनके टेंट रॉग बास और में आपको बता दिया नूमैड्स है तो जब भी उनकी गाड़ी के जाती थी तो वह देखते थे कि जो जो अनिमल शीप वगेर होती थी एकदम से डर जाती थी कई बाद लोग नको बाहें से जा रहे होते थे वह मैं मैं सब उनको देख करते थे ते करते थे क्योंकि सब को पता है कि वो कुरा के लिए जा रहे होंगे ठीक है फिर हमने नुमाड के कुछ तेंट को भी जो है क्रॉस करा जो नुमाड जो बन जा रहे होते हैं उनकी जो घर तेंट है उनको हमने देखा वह बिल्कुल आइजोलेशन में वने थे दूर सुंचाने जागे में उनके बार खासियत क्या थे कि उनके तेंट के बार टिविटी एन मैस्टेव बैठी बार कि एक डॉप आप फैमिलियर होगे बहुत क्यूट होते हैं बट हमारे ऑठा जिस देखते हैं वो बिल्कुल फेरोशियस होता है वो कहते है चान नोमाड जन के घर के बार तुम कंग में रुड़ब मैस्टिंट तक वीय। दिर्फ वका थी जो रृफ न ओंड! कि मैं ने लिखा और मध यह इसे में तेन कि तुर्भा को मुझा गॉटें ऑपने के वह जुछे म।ब हैं। तेंट के पास और जैसे गाड़ी पास आने आले होती है तो जैसे बुलट निकलती है ना बंदूक में से वैसे यह तिबेटियन मैस्टिफ ब्लाक को जोर के भागते वह आते हैं और जब तक हम इनकी प्रॉपर्टी से याने की जो इनका नॉमाड का टेंट है उसके विपकु तो वह कहते है इसलिए शायद जो है चाइना की जो है कोर्ट के अंदर इसको हंटिंग डॉक की तरह रखा जाता होगा तो आप यार रखना उन्होंने क्या-क्या बोलत है तिबेटियन मैस्टिफ को वेरी कॉशियस पास शागी मॉंस्टर ब्लाक वायर रेट कॉलर ठीक है लॉन्हों पेहन रखा तरह तो तो नसा मारे औ chicos बहुंच जाते हैं वह मतलब तो दिदेंगर को देख सेखा किया की हइट प्याने लगते हैं वियली सटम उने लगती है Wyoming क्यों है तो वो Consent हिए और हम खृण और सिलो बachen लागा आ रहे निए तो देखते हैं पर बड़े बड़े रॉक्स थे जगह पर और इंज कलर के लाइकन जो है वह उग रखे ठीक है तो इस तरीके का पूरा उन्होंने हमें बता रखा है कि रास्ता उनका कैसा था बिनीद रॉक्स हंक्स ऑफ स्नो क्लंग और इंद नियर पर्मनेंट शेग तो जि आ grain शिए पर हैथे तो मेरे नाख में मेरे कांगे प्रेशर बन रहता है और वो रहिती है फिर अब उनको एक और बहुत गहरा कट आता है gagn.. करते है शेजर कर испने वह उपन करता है अपने डूर को और जल्समैरा निकलता है वो पूछते हैं कि हमारे author की क्या हुआ क्या हो गया है तो वो कहता है snow कौन कहता है snow उनका फिरेंड डैनियल जो गाड़ी में था वो भी कहता है snow ठीक है तो वो एक मिनट के लिए रोग जाते हैं जो है वो जो उनका drive with a season वो एकदम से गाड़ी रोग देते हैं तो डैनियल ब प्रॉब्लम यह है कि यह बरफ बहुत दद स्लिप्री और अगर हम इसके उपर से जाएंगे तो हम मारी गाड़ी जो है वो स्लिप हो सकती है तो ऑथर और डैनियल उतर जाते है तो गाड़ी में बिल्कुल भी लोड़ना हो और जो है वो देखते है कि जो उनका वो जो है driver वो गाड़ी को आगे लाता है ठीक है फिर वो जो है वहाँ slippery area पे नहीं जा सकते तो सीटन क्या करता है सीटन गारी में से आकर जो है जो नीचे जमी भी मिटी होती है जो स्वाइल होती है उसको जमी भी बरफ के ओपर डालना शुरू कर देता है हमारे ऑथर और डैनियल भी स्वाइल करते हैं सो दाट जब उस लिपरी पर अगर मिटी गिर जाएगी तो और आप से गाड़ी को लेकर जा सकते तो आइसी टॉप लियर के ऊपर वह थोड़ी सी स्वाइल डालते सो दाट देकन मूव फॉर्दर ठीक है तो वह उसके आगे से भी आप निकल गे जाते ऑ पहुत जाते है 5515 मीटर की हाइट पर बिल्कुल टॉप पर पहुत जाते हैं यहां पर भी अट्मोस्फेरिक प्लेशर बहुत लो था अब यह 5515 मीटर की हाउट पर एक करन ओफ रॉक्स होता है पत्थर का और बेसिकली यह बी एक मतलब की एक महां पे पिल्ग्रमेज की तर टीला बना होता है उसके असपास घूमते हैं तो हमारे ऑफर भी ऐसा ही करते हैं क्योंकि वह भी कोरा के लिए जा रहे थे और उस हाइट पर 5510 पर प्रेशर इतना लो था कि सेचन क्या करता है कि जो पेट्रोल टैंक था उसका लिड़ थोड़ा सा ओपन कर देता है वो कहता करते जाते मधिये जब हम डाउन जा रहते तो वहीं एक बढ़ बहुत जाओ गए तर नीच से उतर के जब आते कहते दो बच गए थे और फिर सेचनरी रोगता है ठीक है इसा ऐंगारी रोकता है टेंट के पास में निरुद से भीचा-बच्छ कि टीक है अब यह जो जगा अद्टोन में पर और नकूपम कर रहे थे नमक च्छन के बहार में निकालहते हैं नमक कंपरे यहां थाया था आगे देखते हैं वह में पहarti हैं होर नाम का टाउन जो मैंने आपको कहा था वह तरफ पहुषने के लिए जाते हैं ठीक है अब हमारे जो है एस्ट वैस्ट हाइवे की तरफ पहुच जाते हैं जहां से लहासा कश्मीर का रूट जाने वाला था ओल रूट पे होते हैं यह ओल्डूर मतलब सिल्क रोड पर हैं उनका ज़र दोस्त है डैनियल उसको लहासा वापस जाना था तो वह बीच में उतर जाता है और उनको बाई कहता है वह ट्रक से जो है लेता है और वह लहासा की तरफ चले जाता है तो अगर में भी अगर हम इस मैप से देखे तो हम यह समझ में आ सकता है कि वह इधर जा रह तो जो उनका दोस्त है वह लासा की तरफ चला गया और वो लोग अगी की तरफ बढ़ते रहें तो अपने मांट को है वह कोड़ा कर पाए तो वह डैनियल को बबाई कह देते हैं और हमारे ऑथर की जो गारी थी इस समय पे जो है उनका ड्राइवर जो ड्राइव कर रहा था जो गाड़ी थी उसके जो टायर थे ना इस समय फेल बिल्कुल फ्लैट ओ जुगे थे बिल्कुल बाइड हो चुगे थे आ उनमें इसे डिजाइन बनाद हो थेvo दिजाइन बल्कूल बाल्ट हो चुका था विल्कूल जैसे गंजा हो जुका था क्योंकि वह इतने पत्ही ल बहुत ग्रिम और मिजरेबल जगा लगी उने ग्रिम मतलब भूत ही मतलब सुना पन लगा उने चहल चहाट नहीं थी जगा कि अंदर क्यारे कोई कोई ऐसे पेर पहुजे नहीं थे सुनदर सुनदर बाद डस्ट थी और रॉक थी लिटरली जहां मैं देख रहा था हुआ डस्ट थी और रॉक्स भरे पड़े थे और वो कहते हैं कि मुझे अच्छा नहीं लगा ये चीज़ देखके विकॉस ताउन के पास में क्या थी लेक म सब्सक्राइब है वह सोर्स है हमारी फोर ग्रेट इंडियन रिवर्स की इंडियस गंगा सतलुच ब्रहम पुत्रा और जो है वहां पे जब देखते है हो टाउन को कि वहां पे बिल्कूल बीनस वह नहां था मतलब कि एक जैसे होती है एक वाइब होती है ब्यूटिफुल प प्रणी से बिल्डिंग थी बैड पेंट हो रहा था तो तू ती वी तीन विंडो लगी वी ती उसमें बट अच्छा यह था कि महां से ब्यूटिफुल लेक मांसरोवर का व्यून को मिल रहा था तो वह कहते है कि वह सब मतलब कि जो जगा थी उस सब को पंपनसेट कर रहा यूथ मिलिटरी का तो एक लड़का था वो उनको जो है सर्व करता है तो उसने टेबल के ओपर से कपड़ा मारा और वह कपड़ा मारते सिंगे को वह कहते है क्या तेबल के उबर घ्रीस वी तो जब उपर और जाब ग्री सी साओ गया वो टेबल साफ कर के जाता है और जो है अपने लिए चाहे मंगाते हैं अब जो है थोड़ा बहुत हमार को बताते हैं कि उन्हों है और पढ़ा है कुछ ट्रावलर्स का व्यू और हो यानि कि पहले उन्होंने वो जोगराफिस्ट है वो पढ़ते रहते हैं मैंने काफी ट्रावलर्स को पढ़ा है वो जब हो पहुचे तो उनका इक्सपिरियंस बहुत अलग था मेरे से जैसे कि वह बताते एक ट्रावलर के पारे में जिनका नाम है इकाई कावा गूची तो एक जैपनीज मॉंग थे और जब यहां पर पहुचे थे तो 1900 में पहुचे थे वो तो वह कहते कि यह जो है लेक मांसरोवर इसकी प्यूरिची इसको देखके उनकी आखों में आसू आ गए थे फिर वह बताते कि मैंने एक पहुचे पढ़ा था उसमें कपल जो है जब यहां पर आये थे उनके साथ भी वह स्वीड़ स्वीडिन के थे उनके उपर भी एक ऐसे ही जो है इफेक्ट आया था जब उन्होंने जो है लेक मांसरोवर को दिखा था तो उनके भी आखों में आसू आ गए देवर ऑल्सो सें आ रहे हैं कि जो हमारा नीचर है मुझे उसे किता प्रेजर्व करना चाहिए जैसे कि जैसे जैसे लोग बिल्डिंग मनाते रहते हैं घर बनाते रहते हैं और नीचर का बिल्कुल भी धियान नहीं देते तो वह इस चीज को यहां पर इंडिकेट जो है वो कर रहे हैं तिर यहां आप डार्शन पहुच गए हैं और यहां पर गेस्टाउस बनावाई यह कैंपिक साइट लेखा है नहीं के केस्टाउस में वह रुपते हैं क्योंकि आप यहां से अपना कोरा परफॉर्म करना था ठीक है तो वह कहते हैं अब जैसे ही मैं डार्शन पहुचता हूं त कैसर फिल होता है तो हमारी एक और की एक नाके बंद हो जाती है वह कहते है जादा उचाई पे तो नहीं था में फोर सेवन सिक जिरो मीटर था वह से पहले और आज मुझे बहुत ज्यादा दिक्कत हुई मतलब रावू में मुझे इतना दिक्कत नहीं थी जितना मुझे के रहा था तो मुझे बंद हो घwnाणा चहें को किस दिर मुझे ऊयह कि यह हमारी नाक बंद हो उस्चार गारहे तो फिरम कुछे बार बार प्रहुत लग रहे थी तो पूरी रात बहुत ड़्र लग रहा था कि मैं क्या करूं मैं कैसी सऊं संह उं उन्हें लिए लिए और वो एक बार बैठ रहे थे सास ले रहे थे वह किसी चीज ने मेरे को असर नहीं करा वह बहुत डर गए ठीक है तो अगले दिन सुभा क्या होता है जो उनका वो जो है उनका जो ड्राइवर सेचन वो उनको ट्रीटमेंट के लिए लेके जाता है डार्चिन के मेडिकल कॉलेज म में मॉनेस्टरी थी वह उसके बाहर तुम्हां पर एक अंकल आते हैं वह इक डियुन डॉक्टर थे वह उनको ट्रीट करते हैं वह डॉक्तर वाला उनने कोई कोई लुजत नहीं पैन रखा था वाइट कलर का नहीं उन्होंने सिंपल सा स्वेटर पें रखा था एक हैट पें रखी ती और वह मेरा ट्रीटमेंट करते हैं तो यह कुछ पूछेंट को चेक करा और उन्होंने मुझे का कि यह गुद हो चुका है क्योंकि आप इतनी हाइट पे आई हो इसलिए कॉड़ है कुछ ही नहीं है और और मैं तुम्हें कुछ दूंगा खाने को अरब खाले ना मितलब दवाई दूंगा आप ले लिजे ठीक है तो वह कहते हैं उन्होंने मुझे एक पुडिया सी बना के दी वह फाइव डेस का कोर्स तिबेटियन मेडिसन का करते हैं तो वह कहते हैं कि भाई मुझे इतना जादा उ सब वह खा लेते हैं और वह कहते हैं उस दिन पता है मैं कैसे सोया जस लाइक लाइक टाइम मतलब एक टर्म होता है एक सिमिली है स्लीपिंग लाइक लाइक लॉग कि मतलब ऐसी चैन की नींद वह सोय तो वह दवाई में कुछ ब्राउन कलर की पैलेट्स भी थी तो जो भी थी हमारे और को बहुत जादा फाइदे मंद लगती है और वह कहते हैं उस दिन में मुझे कभी आई होगी जतना में उस दिन सोया तो उनको ट्रीट्मेंट काफी एफेक्ट कर जाता है ठीक हो जाती है तो सेटन जो है वह वापस चला जाता है लहासा ठीक है क्यों वार टू के बार पहले उन्हें डार टार चन वहां पर अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि रात को नीदी नहीं अगल लग रहता बट अब उन्हें लगा इवन जब भी लोग जो है किसी ट्रैवल इरिया में जाती है जैसे कहीं पहाड़ों पे जाने है तो कुछ खाने है रैपर सन रहेखे लेखे सिर्डूर में नीचर भी सबस्सक्र we तो फिर वो बताते है कि वहां टाउन में कुछ रूटिमेंटरी जैनरल स्टोर्स थे आने कि कुछ छोटी मोटी दुकाने थी वहां पर चाइनिज सिग्रेट मिल रही थी सोब मिल रही थी ठीक है और साथ में प्रियर वाले फ्लाग्स वहां पर बहुत सारे मिलते थे ठीक है से अचाहते हैं बहुत पूल के लिए वहां पर टेबल सो लगे वे लघ़े अफल ओते हैं और गेम खेल थे खायर में ऑटके ओऑं असपास में आसपास में जो सा अपने घर के काम कर रही होते हैอ प्रॉब्लम होती हो किते हैं दार्चन में मैं बहुत रिलाक्स कर रहा था बट एक प्रॉब्लम इती डार्चन में कि मेरे इलावा जादा पिल्ग्रिम्स नहीं थे यानि कि ज़्यादा शद्धालू नहीं थे जो कोरा परफॉर्म करने के लिए परिक्रमा करने के लिए माउंट के लाश की ठीक है वो कहते हैं वैसे पीक सीजन जाब होता है उस समय में तो इतने लोग होते हैं कि स्टॉण में पैर रखने की जगानी करना असान नहीं है यह बहुत ही मुझे यात्रा है तो मुझे थोड़ा सा ड़ लग रहा था कि मैं अकीले करने कैसे जाऊंगा तो कहीं न कई वेट कर रहे होते हैं कि मुझे कोई साथ ही मिलेगा तब मैं जो है कुरा करने जाऊंगा तो फिर एक दिन आफ्टरूम में तो मैं सोच रहा था कि में पास लिमिटेट टाइम ही है और मैं चोहरा परफ़र्म करना चाहता हूँ और वह थोड़ा डर रहे तो चलो मैंने सब्सुचा कि मैं तो सब कुछ मेंने साथ पॉसिटिव होगा मैं ऐसा नहीं सोच गा कि अरे रौज रात को तो सूने में दिक्कत आ करना हुआ है मतलब कि मैं अपनी जरनी को चाहिए कि मैं अकेले वहां पर कैसे जाए ठीक है वह कहते हैं यह सब तक लग रहा था जब तक जो है वह नौर्बू से नहीं मिले थे तो फाइनली अमारी अधर बताते हैं कि एक दन क्या होता है वह क्या पास वे अपनी बुक्स भी अनके आके बूलता है यू इंग्लिश मतलब कि तुम अमेरिकन निगलिश हो तो वह बोलता है कि यू इंगलिश मंदब कि तुम्हें इंगलिश आती है तो फिर जो है अमारे अधर उसको जो है क्यता है है और फिर वो दोनों टी और करते है और आपस में बातशीत कर यानि को जाकेट होती है ना ठंड में पहनते हैं विंचेटर पहन रखी ती और उसके जो स्पेक्टिकल्स थे उसमें मेटल की रिम थी तो गरे में समझ गया थोड़ा वेस्टिन स्टाइलेस के कपड़ों में और वह बताता है उनको की वह टिबेटियन है और वह आचली में का रृव बताता है हा भी और नहीं तो नावभु बताता है कि आचली में कोरा की शओझ परस था हुऊति ऐसंने मुठी तो ऑफ सुन्टेश में क्या जीर्च है ख difór पे ब़हर रिखेंऑ करेया है मांट किलाश का कुरा तो मैं आज खुझ से मांट किलाश का कुरा करने हूँ और यह सुनके हमारे ओधर के आखों में चमक आजाती है क्योंकि हमारे ओधर भी एक जोग्राफिस्ट है एक राइटर है वो भी आये है इतनी दूर जो है कुछ से माउंट किलाज का कोरा परफॉर्म करने के लिए वो इसका experience लेने के लिए है सेम हमारा जो यह नौर्बू दोस्त उने मिला है वो भी ऐसा ही है वो भी academic है ठीक एक teacher है कियोंकि नरशा नहीं लाया में अपने अंदर के कोई मेरे साथ है कि अब ग Bonus में ठेक है किसी दर लगघी कोरा अभी तट Beim तो दोनों आपस में यह सब चीजे जो है याद करते रहें बैटके बैटके प्लान करते जब अपने को और वो सोचते हैं कि हम धग भी बहुत जादा जाएंगे तो नौर्बु उन्हें अब करिंगे हम यह जो है हाइर करेंगे तो अमारे ओफर प्रफॉर करने के सूच लेते हैं और जो है हमारे ओफर उसी के साथ में प्रफॉरा परफॉर्म करते हैं तो विद दिस यह आपका चैप्टर एंड हो जाता है आपको चैप्टर बहुत सिंपल लगा होगा देखो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं था हमारे चैप्टर के अंदर अगर आपको इस चैप्टर की शॉर्ट समरी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन वॉक्स में जो है लिंक गिवन है की शॉर्ट समरी का जहांसे आप पूर डिफिकल्ट समाचे के साथ जो future relationship से बहुता है जैसे बचे बड़े होते थे आपने पारेंट से थोड़े दूर होते रहे हैं तो यहां पे एक फादर है और वो सूचते है क्या हो गया है क्या मेरी गलती थी जो हार मेरा बेटा जो है मेर से connect नहीं कर पाता हूं हमारा relationship है क् बात भी नहीं कर पाते हैं तो वह चीज को वह सोचते हैं और वही चीज उन्होंने हमें इस पोएम के स्रू बताई है तो जब पोएम पड़ेंगे तो आप अच्छे से और समझ पाऊगे तो फर्स्त एंसा आता है I do not understand this child though we have lived together now in the same house for years तो start करते हैं पोएम यह कहके कि I don't understand this child वह अपने बेटे को कहते कि मुझे मेरे बेटे के बारे में मैं अपने बेटे को पहचान ही नहीं बा रहा हूं इवन दो हम इस घर के अंदर एक चत की नीचे हम पता नहीं कितने ही सालू से रहे रहे हैं बट आज मैं अपने बेटे को पहचान नहीं पा रहा हूं I know nothing of him So try to build up a relationship from how he was when small तो वो कहते है I know nothing of him मेरे को उसके बारे में कुछ ही नहीं है मुझे नहीं पता उसे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है मैं try करता हूं उसके साथ एक ऐसा relationship बनाना जैसा हमाना बच्पन में हुआ करता है बच्पन में पाप और बेटे को बहुत अच्छा relation होता है Fathers बच्चों को cycle channel सिखाते हैं Fathers बच्चों को Games खेलना सिखाते है father बच्चों का बहुत अच्छा bond होता है बच्पन में बट वो कहते हैं अब मेरे बच्चे के साथ मेरा वह bond नहीं है अब जैसे मैं उसे जानता ही नहीं हूं ऐसा मुझे लगता है यह आ कर आदे वो कहते है I know nothing of him to try to build a relationship from how he was when small तो वो कहते है कि मुझे सके नहीं कुछ नहीं पता है क्या उसे पसंदे क्या नहीं पसंदे करी बार में कोशिश पे करता हु हमारा रिलेशिशिशिश्च बनाने के जिसे बच्छम में था अब वो सब नहीं हो पाता है Yet have I killed तो वो कही बर ये भी सोचते है कि क्या सब मेरी गलती है चलवागी परते है Have I killed the seed I spent or soon it where the land is his and none of mine तो यहां पर basically क्या है यहां बहुत कन्फूजन होते है लाइन में तो कही न कहीं पोईट सोचते हैं फादर सोचते हैं कि क्या मैंने कि किल कर दिया उस seed को जो मेरा था यानि कि वो बच्चे को अपना seed कह रहे है यह कह रहे है कि यह मेरा बेटा है बिल्कुल मेरे जैसा है दिखने में फिजिकल फीचर अगर मेरे जैसा है यह मेरा seed है मैंने इसे जन्म दिया है बट फिर भी the land is his and none of mine बट अभी जब मैं उसे देखता हूं तो मैं उसे पहचाना ही नहीं पाता उस पर मेरे जैसा कुछ है ही नहीं ना मैं उसे connect कर पाऊं तो तो वो कहीं अगरी सूशते है वो कहीं नगरे खुद को responsible मानते है कि शाएर मेरी ही गलती है जो आज मेरे और मेरे बच्चे का relationship ऐसा है आके वो कहते हैं हम लोग एक ही घर में की गच्छत में नीचे रहते हैं एक अजनभी बन कर कोई साहीं नहीं understanding का हमारे बीश में कि हम एक दूसरे की बात समझते हूं बहुत दूरिया बन चुके है the child is built to my design yet what he loves I cannot share वो बच्चा मेरे design पे बना है मेरा बेटा है वो मेरे design पे बना है मेरा बेटा है वो मैं उसका father हूँ बट फिर भी जो से पसंद है मैं उसको share नहीं कर तकनो बच्चा father से बहुत दूर है connect नहीं कर पाते दूनिया बहुत ज़्यादा बन चुके है same बात वो बार बार रिपेट करें आगे वो कहते है silence around us I would have him prodigal returning to his father's house the home he knew rather than see him make and move his world तो वो कहते है हमारे बीच में silence है मैं चाहता हूँ कि मेरा बच्चा मेरे पास वापस आ जाए अपने फादर के घर पे आ जाए जहां बच्पन में हम साथ मेरा करते थे मैं नहीं चाहता कि वो मुझे छोड़के जाए और अपनी एक अलग दुनिया बनाए I would forgive him to shaping from sorrow a new love वो कहते है ठीक है मेरे बच्चे की कुछ नंगुज गलती थी मैं उसे माफ कर दूँगा और मैं जो है उस दुख से कि मेरे को इतना दुख है मेरा बच्चा मेरे पास नहीं है मैं उससे connect नहीं कर पाना हूँ मैं उस सब दुख से एक नया love मेरे अंदर आ गया है मुझे दुख हो रहा है अज मुझे रसे राइस कि मेरे बेटा इसे कितना दूर है मैं नहीं शुरुआत करना चाहता है मैं नहीं चाहता मेरा बेटा मेरे से दूर जाए कि ह्कल को बहार चला जाए मेरे घर चोड़की चला जाए इंज tomorrow त् efforts by cycling यह ζHE हूहां भी लड़कर के छाहा है। तरक देखा हम और हम तो दोनों गैटी होन। हम दोनों को एक साथ रहा जागे अम आधथे। यहने फिर में प्रलाफी अमपर रहा खिए। फैर समय दोन को एक मैं का रहा है। कहता है I cannot understand myself why anger grows from grief we put out an empty hand longing for something to forgive जब बेटा बोलता है वो क्या कहते है I cannot understand myself मैं खुद को ही समझ में नहीं पा रहा हूं why anger grows from विफ क्यों जब मैं दुखी होता हूं मैं याद करता हूं दुखी वाली चीजों को मैं दुखी होता हूं बट उस दुख से में घुसा हो जाता हूं why anger grows from grief क्यों मैं गुसा हो जाता हूं we each put out an empty hand यानि कि हम दोनों इक दूसरे को समझने कोशिश करें empty hand मतलब आप भी मेरे को समझना चाहते हो मैं भी आपको समझना चाहता हूं longing for something to forgive आप भी मुझे माफ करना चाहते हो मैं आपको माफ करके आगे बढ़ना चाहता हूं कि हम एक साथ खुश हो के रहें बट यह सब नहीं हो पा रहा है और यहां पी पोएंड हो जाते तो दोनों सूचते भी हैं कि हां इक दूसरे को माफ कर देंगे बट हो नहीं पा रहा है इस इस पोएम को एक बर रवाइस कर लेते हैं आइ दो नो अंधिस्टैंड इस चाहिप दोशिश नहीं कोशिश करता हूं कि वैसा इसा बच्पन में था बट नहीं हो पाता है yet have I killed the seed as spent or sown it were क्या मेरी गलतियों की वज़े से आज हमारा relationship ऐसा हुआ है ये बच्चा मेरा seed है ये क्या मेरी वज़े से ये ऐसी हालत हो चुकिया हमारे relationship की फिर वो आगे कहते हैं the land is his and none of mine यानि कि अब वो बच्चा मेरे जैसे हम जब बात करते हैं कोई प्यार कोई connection है ही नहीं the child is built to my design yet what he loves cannot share यानि कि हुम मेरे जैसा है मेरे design पे बना है मेरा खुद का बेटा है मेरा सगा बेटा है बट फिर भी जो चीज़े उसे पसंद है मैं पसंद ही नहीं कर पाता हूं silence surround us हमारे बीश में silence है यही बात होगी वो बच्चे को टोकते होगी बच्चा भी नहीं समझता होगा तो कहिना करी दूरिया बढ़ गई है वो silence है उनके बीश में वो चाहते हैं कि उनका बेटा उनके पास वापस आदे वो चैन्स गजूड़ में लो इससे नहीं नहीं देखना चाहते हैं, ़ो सुड़ के चैन्स से नहीं दूमीड होग चाहते हैं उ दूरय जाते हैं ठीक है उसकी गलती थी तो मैं उससे माफ कर दूँगा मेरी गलती तो मैं चाहता हूँ मैं वो मुझे माफ कर दे मैं बहुत दुखी हूँ और मुझे बहुत प्यार है अपनी बेटे से मैं चाहता हूँ मारे रेशंचिप अच्छ हो जाए Father and son we both must live on the same globe and the same land हम पापा बेटे को एक ही घर में same globe same land पे खटे रहना चाहिए वो कहीना कहीं तयार है अपनी बेटे से माफी मांगते हैं कहीना कहीं तयार है कि मैं तुमारी गलती को माफ कर दूँगा हमें साथ में रहना चाहिए अब he speaks finally बेटा बोलता और कहता है cannot understand myself मुझे खुद अपने पर समय आता कि क्यों मैं गुसा हो जाता हूं जब भी मैं दुखी होता हूं तो कहीना कि उसके फादर की गलती होगी तो जब वो उनके बारे में सोचता है उसे भी गुसा आता है कि इन्होंने भी मेरे साथ ऐसा कुछ किया है हम दोनों एक दूसरे को माफ करना चाते हैं लॉंगिंग फॉर्ट करना चाते हैं लॉंगिंग फॉर्ट पुट आउट एंप्ट नहीं लग रहा है हम एक नया relation start नहीं कर पा रहे हैं हम उन चीजों को नहीं भूल पा रहे हैं तब ही जो है ये लोग अभी भी grief में है ठीक है तो with this ये poem complete अब इस poem में से just type के question आएंगे वो बहुत tricky हो सकते हैं क्योंकि poem काफी difficult है तो tension लेनी के जोट में है एक pinned comment में विडियो गिवन है जहां सारे important question cover हो जाएंगे word meanings आप यहां पर check कर सकते हो कोई queries तो comment section में पूछ सकते हो मैं चलती हूँ वबबाई ठीके बैस अफ लग ऐसी English के बागी सभी poems और chapters को पढ़ना है तो links are given in the description box मैं मिलती हूँ next video